4 plus 1 is equal to 5 2011 की बात करते हैं यह आया 4 4 plus 4 is equal to 8 2014 की बात कर लेते हैं 4 दो 6 और 1 7 4 plus 7 7 4 11 is equal to 2 2020 की बात कर लेते हैं is equal to 4 4 plus 4 is equal to 8 2024 की बात करें females के लिए तो इसका total जो आया 8 4 plus 8 is equal to 12 is equal to 3 तो जो भी female पैदा होगी 2024 में उसका कुवा नंबर जो है वो 3 निकलने वाला है यह 4 plus same है यही फॉर्मूला है जो जो reminder आता गया हम उसको यहाँ पे add करते गए और वहाँ पे हमने minus किया था बहुत queries है थी सुवे से लेके अब तक तो इसलिए मैंने का एक बारी मैं दुबारा क्लियर कर दो आप सबका आज दूसरे दिन में सर आप अनुट करें फ्लीज जी रहाइट डे टू में कल हमने क्या सिखा था कौन बताएगा है जो कल के बच्चे यहाँ बेठे वे बैठे वे अब पुर्वा जी बैठी है नोट सोर्स पूरी डैरी बारी लेके बैठी है सर बोलो पुर्वा जी कल क्या सिख़ा था था हमने कुआ नंबर बताया था लोशो ग्रिट के बारे में सब कुछ समझाया था लोशो ग्रिट बनाना वह नंबर निकालना एंजल नंबर 129 कैसे सैटल हैं वो सब सिखाया था राइट तो आप सब सबसे बेसिक चीज लोशो ग्रिट की महत था क्या है वो सिख़ी थी कितने पॉइंट कितनी बार रोज बोशो ग्रिट बनाना चीए यह सीख़ा था उसके फाइदे क्या होते हैं क्या बैनिफिट हैं किस तरीके से वो कारे करता है सुरी इसके जागा सिखा था राइट इसके लिए खा खुवा नंबर इट न थेह बेनिफिट हैं का बैनिफिर से और इसी तरीके से हमने ओं टुण्स को भी थोड़ा alpha समझा था, understanding की थी कि वाट इस दवान टू नाइन, राइट, विद अ प्लैन नेम अफ प्लैनेट्स, किस प्लैनेट्स में क्या थे, किस तरीके से, अब मैं उम्मीद करता हूँ कि जैसे मैंने कल आप सबसे दर्फास करी थी, यह है किर्पा का शेत्र, तो यहां पर जो करेगा वो पाएगा, तो कल गुरुजी ने एक आदेश किया था आप लोगों को, हाकी का थमें, और कल आपको दो चीज़े बताई थी गुरुजी ने, लिखने के लिए, खुद के उपर एंप्लिमेंट करके, एक्स्प्रिमेंट करने के लिए, कितने लोगो ने किया, सबसे पहले कुवा नमबर किस किस ने किया, वो लिखो चैट में मी, ओके, लिखो चैट में मी, जिस जिस ने कुवा नमबर अपने हाथ पे कल से लिखना शुरू कर दिया है, या पहले से लिख रहा है, नो किया, रैडमी में नो किया, बहुत बड़ी बात है, तो नहीं हो रहा है चोटा सा काम है जब ग्रीन पैन नहीं था तो ब्लू से रेट से जिसे लिख लो अपने हाँ sorry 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 my mistake real I had done that's really wonderful जिन जिन ने किया था जिन जिन ने किया थैंक यू लता मैं आपको बात करनी तो आप अपना सिर्फ कैमरा और रखेंगे विद ग्रीन पैन आईदर ग्रीन नहीं है तो ब्लू कलर का पैन यूज जब तक ग्रीन नहीं लेका है तो तो ब्लू कलर के पैन से लिखना रड कलर वर्जित है सर ने बिलकुल किलेली बोला सर ने बोला था एट नाइज सेवन टो अमर्जन सी कैश वन फाइव तो एक अलग अमेजिंग बहुत बड़ी बेनेफिट है बहुत बड़े ब्लेसिंग है यूदिवस्पोर्ट नमर मॉलो एंजल नमर मॉलो एंजल मॉलो पाकवा नमर मॉनो ब्लेसिंग नमर मॉनो यह सब वो आपके लिए चीक है कल अब दूसरा काम जो मैं आप से पुछना जारू वो किस किस ने किया था वो देना जवाब तुथ ली देना दिल से जवाब जिसने किस किस परसन ने पंदरा बार लो शो ग्रेड बनाएगा देन तुथ ली क्योंकि जिसने हाल लिखी मी वो अपने हैंडरेस करेगा उसकी कौपी में देखने वाला हूं आइड़ मी डीड चौलो बहुत सारे तो कौपी देखी लेते सर देखो देखो लाओ जी लेओ अपने अपने काम लेओ आज स्कूल में सम्मिट कराने की बारी आ आपने किया दिखाओ दिखाओ कौपी दिखाओ देखो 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 देखा रही हूं जा बात बहुत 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 क्या नाम है आपका सैंसंग वाली मैम क्या नाम है आपका मैम आपका नाम क्या है लता मनिया लता मनिया अप तौक इसको कहते है मैडम अर्विन ढूसर की भाशा में इसको इश्क होना चाहिए वो डबल लिखना ठाइए गौरव भाइब लिखा बहुत अच्छा है जिसको डबल पैसा चाहिए वो डबल लिखेगा जिसको सिंगल पैसा चाहिए वो सिंगल लिखेगा गौरव भाइब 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 लिए बिलकुल I'm telling you seriously you will get the wonderful benefit the people who are going to write up जिसको आप मेरे लिए नहीं लिख रहे हो किसके लिख रहे हो आप सब अपने लिए लिख रहे हो Thank you बरव जी, Lata मैं Neetu मैं, Pritish जी Thank you Alright, so आजी राजेंदर जी आपने लिखा था बंसल्दाव Yes sir, yes sir, बहुत दिन से लिख रहा हूं क्या बात है, किते दिन से लिख रहे हो बरवू बंसल्दाव कितने दिन से लिख रहे हो Lady without feel बहुत बहुत आनंद, इस से जीवन में आनंद समझ आ रहा है आपको आर राजी बिल्कुल आ रहा है आएगा, इसमें जितनी शिद्द दिखावे उतना ही आनंद आएगा पूँ Thank you Rajinder जी, बंसल्दाव Thank you sir, thank you So, a very simple thing मैंने कल्ब भी आपको से माने जी बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत बढ़िया जो आपने किया बहुत अच्छा जिन जिन ने लिखा, मैं उन सब को एक चीज बताना चाहूँगा अब भी फिर आपको मैं बताता हूँ लोशोगिर्ट आप सब को फिर बताएंगे सब एक बार फिर से रीकैप करेंगे लोशोगिर्ट क्या होता है उसको क्यों लिखना चीज किसले ने, जो लोग नए जोड़ रहा है तैनि, तो बिलीव में, आप पिश्वाश कर लो यूँ वांट टो चेंज लाइफ मैंने कोई आपको यह नहीं बोला कि मंतर पढ़ने बोला संदीब संदे, आपने बोला है संद, मंतर पढ़ने लिए खुदी ने बढ़ता? खुदी ना बढ़ते? और क्या? हाँ, ना आपको हवन करवाए, ना पूजा करवाए, ना कुछ करवाए, ना बात राइट? आपको सिर्फ हो सिर्फ संद ने बोला ये लिखे देओ, आपको आनन्द आएगा, जीवन में बैतरीन आनन्द आएगा और बोली, ये लिखो और उसके पात जीवन में आनन्द लूटो और हंडिड पसेंट आएगा, आनन्द कैसे आएगा? ये लोश्टो कि खुद रिकल के ये नहीं आनन्द आएगा, जीवन में जो काम नहीं बन रहे होंगे, वो आटोमेटिक बनने चलो, रहा असान हो जाएगा रावल भाई फोन आते हैं सर, मुझे ना मंत्रों का उचारन ठीक नहीं होता, और मैं का भाई मैं पंडित नी हूं, मुझे माफ कर दो या जी, भाई जो चीज तुम दिल से नहीं कर रहे हैं वो चारन ठीक होगा ही नी, तुम तो सर बेब बोज लेके कर रहे हो, अरे यार उस पंडित जीने बोल दिया, और ये मंत्रों का उचारन करना पड़ रहा है, पदह नहीं मुझे कितने पंडितों ने बोला, मैंने नहीं क जी मैं स्क्रीन को लगा रहा हूँ सर, प्ला हूँ、 समय देखो आंतों सिर्डिया प्लीस, एपना को रेंगे आ धिपक भाई, अपना क्यो करेंगे, यह देखो राहुल भाई कुछ लिखा रहे है, देखो अब्यां सर, स्क्रीन देख नहीं अब दिख रही है, बाहींये कोई बात कोई बात में दीपक भाई कभी भी अपना लोशो गुरिट नी बनाएंगे यह लोशो गुरिट को हम कहते हैं लक्षमी माता का आशिरवाद तो यहां पर आपको जो राहुल भाई अभी दिखा रहे हैं इसका फोटो खीच लो कोई बात में जिनको भी मेरी तरह डबल पैसा चाहिए वो डबल लिखेंगे जिनको सिंगल पैसा चाहिए वो सिंगल लिखेंगे ट्रिपल कोई मत लिखना क्यों नहीं लिखना या वो क्लास में समझ में आएगा देखो यह कितना सुंदर बना के भेजा है फिफ्टीन टाइम्स ग्रीन पैन से आप भी बना सकते हो ऐसा मैं खुद बना रहा हूं पिछले साड़े तीन साल से बहुत सिंपल सा है बहुत सिंपल कुछ नहीं हो जगता पैसा भी चाहिए और कोई काम नहीं करना है यह लक्ष्मी का यंत्र है पंदरा दफा बनाओ पंदरा का मतलब भी छे है और अपने काम पे नगओ छोड़ दो लक्ष्मी माता पे अपने आवाशेरवाद देखे लेंगे और मैं एक बार आप सब के हैंड़न करता हूं किसी की फास्टेज दो तिंक लारी तो बिकें स्पीक नहीं तो फिर आगी चले किसी भी कॉपी पर बना लो केश्वारी मैडम वहमत पालो चाहे प्लेन कॉपी हो चाहे लाइनों वाली कॉपी हो चाहे ऐसी बॉक्स व अब आज ही जोइंग किया है तो कल की क्लास तो मैं सोगी और रवन सूर्थ सर को भी फॉलो करता हूं थोड़ा बह। बार आपने बताया उसके बारे मैं रिली हग नो आइडिया को कि कल की क्लास में सी होगे यह तो एना यूटूब पे युलो लिंक बेजनों अभी मैं तो खलिखा पूरा बेसिक आपको आईडिया मिल जाएगा अगर वो आप थोड़ा सा भी बता पाएं तो आज की सेशन फिर एक बर कुआ नंबर रिपीट कर देंगे सर कर देजिएगा प्लीज मैं कहाँ हाँ अभी बच्चे जुड रहे हैं अभी बच्चे जुड रहे हैं हां मतलब यह पुछना था सवाल कि कुवा नंबर जो है आपने परसेंट इसका और 20 परसेंट पावर्फूल रहता है तो नंबर की अनरजी बढ़ा है या जो लगी नंबर होगा उसकी अनरजी बढ़ाना चाहिए आपका डेटा बर्थ क्या है त्वेल्थ अक्तोबर नैंटीजी तू एक सेंगर सर आप बिलकुल जवाब दीजेगा धिपर भई रात में से फ्रिज में से पानी निकाल के भी है या कुछ आईस्क्रीन निकाल के खाई है नहीं सर रात को बातरूल तो गया है जिवनी होती है हाँ गया यह वह जिवाली का बोनस है हाँ ओके इतने प्यारी नहीं होती जितना बोनस प्यारा होता है वह बात भी है शारी बात तो वही और है क्या आग्या ने आइक्टरि मुझा पूछ रहा था क्या है आपके लग्वी नंबर क्या है पाच नंबर नंबर पाच पर उके और वह उसमें जा रहा है तो इसलिए भा यह किया था मेरे लखी नंबर क्या है चलो यह बताओ चलो वह देखना पड़ेगा यह कौन सी लगानी पड़ेगी देखना पड़ेगा क्योंकि वह लिखा हुआ है यही समझा रहा हुआ हुआ अपने आप में एंजल नंबर हमसे कहते हैं यह आप में बहुत बड़ा आशिरवाद है इसका लगानी नंबर से कोई लेना देना नहीं है हुआ नंबर जो भी आपको कुद्रत ने दिया है बहुत सोच समझ के दिया है उसको अपने हाथ पे लिखो मैं सुबह से चौथी दफा लिख रहा हूं हाथ मिट जाते हैं फिर लिख लिए हैं क्या दिख करते हैं वह तो है मेरी दो बार सुबह से चली गई कोई बात नहीं अले 15 रुपे का 20 रुपे का पैन ना वहीं तो खर्च होगा और क्या होगा पैन तो है अपने बास होगो इस नहीं है बस दिखते चलो जी हरी ची चलेगा ठैक्यू नमस्कार जी जी नमस्कार नमस्कार साथ मैंने भी कल से लिखना शुरू किया है ओके हो जाता है लेकिन पूरी तरह नहीं मिठता तो क्या पूरी तरह मिठा के लिखना या ओवर्रैटी कर सकते हैं और हाथ दोलो पूरा मिठ जाएगा जड़ से खता कर डालो एक से सिंग साहब कल से गुरू जी एक बात समझाने ही बात कोशिश कर रहे हैं वैम ना करना है अच्छी तरह से राज साफ कर लो फिर लिख लो क्यों वहम पालते हो वहम नहीं पालना पस कर लो तरह भी तो पाऊगे पस साइंस नहीं हो सकते डियर इससे सिंपल साइंस नहीं है मार्केट वे इसी इसी वेबिनार में टेस्टोमेनिल आ जाएंगे कुवा नमर के आजी अ रिकॉर्डिंग वेज़ां गुरुप के अंदर रिकॉर्डिंग वेज़ां देख लिए अधिक तो वह बहुत जाना चाहिए था एक तो बहुत जाना टेकनिकल मैं बंदा होनी ना हो जाए इतना टेक्निकल समझ महां था तो मैं बस यह था कि जो अभी ग्रेट दिखाई थी नाइन ग्रेट बने वह था जो और उसमें सेम नंबर थे तो क्या यह सेम नंबर ही लिखना है मल्टिपल टाइम्स जी डियर लोशो ग्रेट सेम ही रहेगा होल लाइफ वो चेंट तोड़ी होगा नहीं अभी जो नंबर इसको फॉलो करेगी एक बाड़ी दिखाओ राहुल बाई एक बारी फिर देखो यह जो लोशो कि मेरा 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 डेटो बहुत जैसे कल से जर्ग बता रहे थे ना संदीप सर कि दो राट मैं वही वाला बंद हो दो देखो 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 यह लक्ष्मी यंत्र है दे रोज आपको पंदरा दफार को करना इसको कॉपी करना है काम पर कॉपी करना क्यों तो बताओ मुझे मुझे समझ मैंनी कॉपी क्यों करना है यही तो मैं जानना चाहा हूं यही तो बात है वह पुरानी कहवत है कहुआ काल ले गिया सब लोग उसके बीचे बाग बढ़े लेकिन अब मुझे तोड़ा सा हिंट दिया कि लक्ष्मी यंत्रा तो मैं समझ गया आप जिसको पैसा चाहिए मेरी तरह बनाएगा जिसको पैस करें पापा का अवान करें दुनेश कोई समय निश्चित नहीं है अब ऐसा तो नहीं कि इस पात का समय है पर बोजी ना नाने की जरूत है ना दूने की जरूत है उठो बनाऊ और एक सर मेरा मेरा एक यहां पर पॉइंट था आप अभी जो कल भी आपने एक लिंक पर जा थ का सर के वीडियो का तो मेरा मैं बैगर हूं तो मेरा सिजेशन भी है चोटा सा की जो ग्रूप है जहां से हमने जॉइन किया है अगर वहाँ पर डाल दे तो क्योंकि इसमें तो क्या है निकल जाएगा बाइट वहाँ तो पर्मानेट रह नहीं वाला है टुमारो विल गैट संदीभी जासा के चैनल को फॉलो कर लोग तो वह पर ऐसे हजारों वीडियो मिल जाएंगे सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब ऑसने बीच वीच में आज्ट कुछ होगा तो विल सी टैंक यू समर्स आइक पड़ने चलती एक ताम जल्दी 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 घड़ी इसर घड़ी में और दो बेटे हैं विश्चाल्थ वनियार और फिल्व जुशन है हाँ हाँ दोनों का basic और destiny four four है वह नमबर 31st अगस्त 1999 का one है और 22nd March 2004 का वह नमबर five है लगकी नमबर 7156 दी है तो सर्थ मुझे पुछना था कि इसका abroad का चल रहा है रिशब मनियार का जॉब कर रहा है अभी राहुल भाई ने पूचा कल से कोई कोई कोश्चन है अच्छा नहीं तो सार कल कोश्चन पूछन था कल नंबर नहीं आया इसलिए आज पूछ रहे थे स्टार्टिंग में कल भी नहीं बताया था आज भी एक बात बता रहा हूं आज भी सर पढ़के नहीं है विदेश आज आज आप देखोगे कि वह फोर वाले होते को नहीं आज आपको समझ आएगे तैंक यू मैम सो फड़ा फर से लास्ट कोश्चन आपको उसके बाद आगे चलेंगी दिनेश भाई आपका कोश्चन बाद में लेगे थोड़ी ज़र में अलो जी जी साजी नमस्ते नमस्त प्रभु जी अभी राहुल भाई ने बोड़ा जो कल पढ़ाया है उससे रिलेटिव कल जैन नहीं वह पया है मैं लास्ट एंडिंग में हुआ था चलो कोई बार नहीं आज जोएंगे तो आज पढ़ो अभी पांस दिन सब पढ़ाने वागे लास्ट वाले दिन देटो पर प्रवाद लिए कोश्टन आंसर के लिए बस ठीक है पांचो दिन कर दी चलिए आप से पांच थोड़ी दिर बादें बात करते हैं क्योंकि सेशन चालू करने का समय आच चुका है कुछ पढ़ लेते हैं उसके बाद आगे की चर्चा करते हैं हमारा आपके कोश्टन आंसर कर देने का नहीं है आपकश्टन का का आंसर पता है तो सुनने के लिए होना चाहिए प्लेम क्या होता है इसके बारे में आज हम समझेंगे पहले रहुल भाई वहीं सीखना पड़ेगा पहले वन टू राइन सीखती है जो आप चाहें सर पहले वन टू राइन सिखाके न कि कल मैं थोड़ा बाद आया था आज मैं पूरा उसको एलोब्रेट कर दूंगा एक मैं अ लोगों इस बात का इंटरस्ट ही नहीं लेंगे कि मला जिसका वन और टू उसको तो बड़ा इंटरस्ट आएगा नाइन वाला बाकिन नहीं जा रहे अभी उत्ना नहीं जा रहे उत्ने जाएंगे सर्व एक से नौ ही बता रहे हैं जो हमने कल भी बताये थे आज थोड़ा लोगों ने लेड जॉइन करा उनको समझ में नहीं आया कि आज उनिके उसके अंदर लावल भाई वह दो मुझे शेरिंग दो यार दे तो रखिए शेरिंग भी दो हो आप देखो आपनो वाइड बोर्ड शेट कर रखा रहा है जब वह एक मिटो जाएक मिटो जो जो मिने स्टॉप शेर कर दी अब करो आ गया ठीक बड़े ध्यान से एक एक चीज को सुनना बड़े ध्यान से एक एक चीज को समझना क्योंकि ये बहुत जबर्दस चैप्टर है जो आपको दोस्तों आप हम अपना करते हैं निया चैप्टर अब बड़े ध्यान से इसको सुनना एक नंबर क्या होता है दो नंबर क्या होता है तो दोस्तों जो मैं आप अपको स्पेशल बताने वाला हो वो जरूर नोट करना ये बहुत लाइफ में काम आएगा अब हम अपना करते हैं निया चैप्टर स्टार्ट इस चैप्टर का नाम है नंबर क्रेक्टर्स हर नंबर को कही न कहीं पे एक स्पेशल इंडिकेशन मिला है एक स्पेशल आशिरवाद इसके लिए ही आपको इन नंबरों के साथ जुड़ना पालेगा सबसे परें समझते हैं एक नंबर एक नंबर जो है वो है सन का तो लिखें नंबर वन रिप्रेजेंट सन सूरिय किंग फायर अब आप देखो यहां पर कुछ लिखा है कॉम्मिकेशन वर्बल इसको जरूर लिखके अंडरलाइन कर लेना बाकी यह कुछ मत लिखो यह किसी काम के अभी नहीं है आगे समझ में आएगा क्या है और क्या नहीं है अभी हम सिरफ यह समझ रहे हैं और यह समझ रहे हैं और इसके ओपर पकड़ कर ली उसको बहुत बड़ा आशिरवाज समझ में आएगा प्लास के अंदर नंबवन रिप्रेजन्ट से री सुर्य के इंग फाय के प्रेक्ट में आप लिखेंगे यह कॉम्निकेशन का नंबर अपर यह जो एक नंबर है यह आपको कॉम्मिकेट करना सिखाता है यह सारा का सारा जो इसका एक नंबर का सभाव है वह संसूरी किंग फायर भी रहेगा और कॉम्मिकेशन को भी हम एक नंबर से जोड़ते हैं नेक्स नंबर इस तू नंबर टू इस मून चंद्रमा चंद्रमा रानी कुईन मून चंद्रमा रानी कुईन वाटर हम इसको कुछ जगां वाटर भी लेंगे कुछ जगां कुईन भी लेंगे ऐसे आपने समझना है मून जो है वह एक फीमेल का शीड है वहाँ पे हम उसको फीमेल से ही जोडते हैं और ब्रैकेट में आप लिखेंगे इंट्यूशन पावर एंड सेंस्टिविटी कुछी दो नंबर को में रिप्सेंट करते हैं इंट्यूशन पावर के साथ तो इस पर लिखेंगे इंट्यूशन पावर एंड सेंस्टिविटी 3 नंबर तीन नंबर तीन जो है यह बेस्टाओं के कुरू कि बहुत भडा इंका आशिरवाथ है नंबर तीन ऍप्रेजेंट जुपिटर भासपति अ काउंस्लर इंलाइफ इसे लोग जो होते हैं बहुत बढ़िया काउंसलिंग करते हैं तो नंबर 3 इस जुपिटर और इसके साथ आप लिखेंगे तीन रिप्रेसेंट इमेजीनेशन पावर तीन नंबर जो रिप्रेसेंट करता है वह आपकी इमेजीनेशन पावर नमबर फोर नमबर फोर इस राहू गुंडा दियर डेविल पुलिसमें नमबर फोर इस राहू गुंडा दियर डेविल पुलिसमें और ऐसे लोगों के बारे में आप लिखोगे वेरी वेरी डिसिप्लिन एंड और नाइस्ट ऐसे लोग जो होते हैं वो जल्दी से कामून का आपने आपको हमेशा discipline में रखते हैं बैलेस करके चटते हैं यही चीज में को सम्झाना चाहता हूं कि आपको जुनि भगवाने कि नम्बर दीए हैं उस में से कैसे हम blessings 화 निकाले कैसे समझें कि हम क्या नमबर शेया हैं यही आपको ये एक युवराज या राचकुमारी का नंबर है, क्यो कि हमारे समें मेल फीमिल नहीं होता, ये एक राचकुमार या राचकुमारी का नंबर है, न not five is mercury, बुध, प्रिंस या प्रिंसेस, इसको हम कहते हैं, बैलेंस्ट इमोशन, नमबर पांच जो है वो लोशो ग्रीड में सेंटर में आता है और यह आपकी सारी इमोशन्स को बिलकुल बैलस्ट करता है क्योंकि आप मैं या कोई भी प्लैनेट है या कोई भी आदमी है या फीमेल है हम सब लाइफ में उतार चड़ाव से ही अब लाइफ में पांच नमबर एक ऐसा नमबर है जो आपको बिलकुल बैलस्ट करता है और बिलकुल आपको बैलस्ट करके लगके चलता है आप लोशो ग्रीड में ध्यान से देखो यह नंबर वाइफ सेंटर में आया हुआ है ब्रह्मस्थान में इसका महतर निम्रोडोजी में सबसे ज्यादा बढ़ जाएगा अब नमबर सिक्सिस वीनस नमबर सिक्सिस वीनस शुक्राचारे गुरु घंटा यह बिलकुल अंडर लाइन करना यह इनके लिए बहुत उप्युक्त लाइन है बाइफ और बाइक रुक्त ऐसे लोग जो होते हैं वो लाइफ में अपनी मर्जी ज्यादा चलाते हैं यह बाइक कुछ ऑन्मानी अपनी ज़रूर करते हैं उनको हर चीछ जो है अपने हिसाब से चाहिए यह दिल मांगे मूल अब बहुत कुछ पढ़ने वाला हूआ वापको अब चोटे-चोटे चोटे-ट्रेलर्स ते तो छे नंबर जो है वह होम एड फैमिली का नंबर है यह तरह भी दानवों के गुरू है कही ना कही पे यह अपनी मनमानी करते हैं हमें यहीं चीज देखनी है हमें यहीं समझनी है कि क्या नंबर से क्या समझ में आ रहा है तो नंबर छेश वीनस शुकर गुरू घंटाल बाइख और बैकरोग और बैक्ट में आप लिखेंगे होमें सब्सक्राइब कर दोस्तों नंबर सब्सक्राइब कर दोस्तों राहू और के तू कभी एक हुआ करते थे बढ़ जब विश्नु भगवान ने समुंदर मंथन के साथ अपना स्पोर्ट दिया था तो वहां पे वो सब देवताओं को अमरित पान कर वारे थे तो जैसे ही रहू के तुम्हें देखा इन्होंने क्या किया अपना वेश्पदला और ये देवताओं के भीच में जाके बैट जैसे ही उन्होंने अमरित पान किया विश्नु भगवान ने गड़न का तो गड़न बन गई राखू और बाड़ी बन पोच्छा पर आपब बन जैसा इस कर दो लिए तो झाल रहूं । उडिव खेल जैसे हम उसके पान आप धर-बन एक्षरवाद्स नंवड़ जिछ सीज ऊबिखनी है यही चीज़ ढशनी है कि जो भी चीज चुसे उसके अंदर है वो से कैसे ब्रेसिक्स लें ये नंबर ज कि मिलते ही मिलते हैं तो रिसर्च एंड डिसपॉइंटमेंट का नंबर भी है नंबर सेवन नंबर एट इस सेचन शनी इसको हम इंफिनिटी भी कहते हैं अब बड़ ध्यान से देखो अभी तक आपने जो भी नंबर बनाये थे हार्थ नंबर को एक स्टार्टिंग पॉइंट था एक एंडिंग पॉइंट था लेकिन अब जो नंबर आपने बनाया है उसका कोई एंडिंग पॉइंट नहीं है इंफिनिटी दमरू सो सारी कहानी एक ही आती है ऐसे लोग जो होते हैं यह भी बहुत लाइफ में टैंशन तकलीफ में जीते हैं नंबर एट इस सेचन शनी जच और ब्रेकेट में आप लिखेंगे डिसिप्लेंड और ऑगनाइस्ट नंबर इट इस सेचन शनी जच डिसिप नंबर नाइन जो है दोस्तों यह नंबर है मार्स का मार्स मंगल सेनापती कमांडर इंची नंबर नाइन इस मार्स मंगल सेनापती कमांडर इंची यह आपको हर चीज के अंदर बताएगा कि आपको कैसे मानफता का काम करना है नौ नंबर रिप्रिजेंट मानफता हुमिटेरिया है कैसे आपने अपने लाइफ की अंदर इस चीज के साथ देखना है जुड़ना है और उसके बाद आशिरवाद है उसके जो जो भी नंबर मैं आप या को बताए है एक नंबर इस सन तू नंबर इस मून थ्री नंबर इस जुपिटर चार इस राहू पांच इस मर्करी 6 वीनस साथ स्केतू आठ सेचन नौ इस मार्स तो आपने हर चीज की हर चीज के उपर अपने एनलेसिस अपने जवाब को लिखो अब आपको जो भी नंबर मताएं हैं आप बड़े ध्यान से इसको लिखो बड़े ध्यान से इसको समझें क्योंकि हर नंबर कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट करता है यह नंबरों का खेल बहुत जबर्दस्त है और हमें यही समझना है कि हमें इसमें से कैसे अशिर्वाद दे यह कभी भी हलके में नहीं होते अगर यह चीज पर आजाएं प्रॉपर समझ जाएं कि हावरी यह काम करना है तो फिर स्काइज का लिवेट अग्यों यह हमारा चैप्टर नंबर करेक्टर पर अगला जो हमारा चैप्टर आएगा वह आएगा बेस ओफ निम्राजी बड़े द्यान से इस चैप्टर को समझना है क्योंकि यह चैप्टर अगर आपने समझ लिया तो आपको 25% निम्राजी आगे बर उससे पहले मैं चाहूंगा कि आप मुझसे आज गीता का ज्यान ले ले जैसे प्रिशन भगवान में गीता ज्यान दिया था मैं आपको आज पहलादा जो आपको लोग मिलेंगे जो में जुझ तकलिफ निव आणिवें टुरमीर दृतर दो होगा जगा रड़ाई निया पर डाफ्तर चाहूर को ठेल का लिप blinking अग लिव प्राइव अच्टर स्गर होगा धुओ अँजैवें थैज tutela इससे को इंदें आपके पास 290% क्लाइट होगे जो दो चार या आठाशिंगे दो राइवर याच धो था रखनेफ दो पनुक्टर चार ड्राइवर है चार चार बवरीज चार कंड़क्टर राइवर यद आठ फैसे आपको समझ ना है और इस में ही जिसको हम सोलूशने ऐगे जिसको हम blessings देंगे यहां पर जो भी हम कुछ करेंगे वो एक पांच और छे से करेंगे जब भी आपने solutions देना है वो हमेशा तीन नम्रों से दिया जाएगा एक पांच और छे सो बहुत बहुत धन्यवाँ दोस्तों चलते हैं अगले एपिसोड पर सी यो एक नमबर रिप्रेसेंट करता है communication दो है intuition तीन है imagination फोर नमबर है discipline and organized फाइफ है stability six है home and family seven जो है इसको हम बहुत जगां यूज करने वाले हैं कुछ लोग इसको spirituality की तरफ लेके जाएंगे कुछ इसको भी imagination power की तरफ यूज करेंगे कुछ इसको confusion की तरफ यूज करेंगे तो इसके बहुत सारे multiple roles है number seven के eight फिर दुबारा से organized and discipline होगा और nine number जो है वो humanitarian number आएगा ये रट लो क्योंकि ये वो नौ नमबरों का सबसे important formula है समझने के लिए आप भी कोई ना कोई driver conductor से rule होते होंगे जैसे मेरा number है art अब मैंने लिखवाया आपको discipline and organized अगर मैं red light पे खड़ा हूँ और आगे कभी भी मुझे पता है पुलिस वाला नहीं खड़ा होगा फिर भी मैं red light जंप नहीं करता हूँ ये मेरी अंदर की भावना है discipline and organized मेरा conductor one है मेरी communication देखो मैं पिछले 1992 से और आज 2023 आ गया मैं बातों की खा रहा हूँ communication अपने driver conductor को समझो समझो कि भगवान ने क्या आशिरवाद दे के आपको भेजा है फिर दुबारा कह रहा हूँ note कर लो नकली date of birth को कभी life में use नहीं करना नकली date of birth क्या हुई कि जी मेरे पापा ने स्कूल में college में एक नई date of birth बना के लिखवा दिया था उससे हमें कोई लिना दिना नहीं है हम जब भी numerology astrology किसी से बात करेंगे तो अपनी original date of birth से ही लेके हम उसके ऊपर discussion करेंगे राहुल भाई चुड़ो आते तक राहुल भाई किसी का बथड़े है आज जी सर माजर ओके ओके डियर ओके डियर हाजी सर जी डियर आप मेंसे किसी का बढ़ड़े है तो प्लीस हैंड्रेस करें आपका आपके वाइफ का आपके बेबी का तो देखो दो तरिक में लोगों ने पैदा होना छोड़ दिया है आपके चक्राइब डियर दो चाहँ करवाएगा तुमने मेरे याद टोटे करवा दिये पहले तो पकड़े गार जी राज साब कुछ कह रही है खोसला साब कुछ कह रहे हैं खोसला साब जी का कैमरा खुला खोसला सब्सक्राइब करते हैं नहीं किया था पर जब उन्हों ने रहुल जी ने बोला कि दो को किसी का वर्डे नहीं तब सब्सक्राइब करन सिंग कह रहे हैं सर मेरी डॉटर का बिठे कल है कल वैसे करन साब बता दू मेरे बेटे का भी बर्थडे है तीन दिसंबर नाइंटीन नाइंटी सिक्स बहुत बहुत बढ़ाई हो करन सर आपको आपकी बिटिया एक सेकंड सर पहले जो दो वाल है करन सर से ले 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 थे हैं हाँ टैंक यू में जी वी प्रिया मैं क्या बूल रही है देख रहता हूं सर इसा है मेडम हम तो प्रिया बुला लेंगा को फ्राजी सीखने के बाद काई तो वी प्रिया गुपता कर दिया थे या डॉक्टर प्रिया हम थो अब ऐसे बहुत है हम गोलते प्रिया मैं हमारी है हाँ दांगा प्रिया इसका पढ़्द हैं आज किसका बढ़े आज कल मेरी सिस्टर का बढ़े 3 12 1980 थोड़ा पूछना भी था आपने पूछा कि तीन कल का है तो मैंने सोचा उसका ही करवाल मुझा अब वो बिटिया का एक बर्थड़े आ गया उस चोटी मुझी को पहले आशिरवाद दिलवाते हैं कि मुझे पढ़ाना भी ह प्लीज अपना है करन कौन है करन शाबरिया साथ मुझे नहीं पता डिर करन पी सिंग लिखा हुआ है कैमरा ओपन करो लॉट्री आपकी लगी है वरना प्रिया मैडम लॉट्री ले जाएगी फिर मत कहना जी करन की प्रिया मैंना महां भी बनाओ अपनी बहां की ग्रिट बनाओ सब चीज आपने की हुई है करन भाई तो आज पहली बारी या दूसरी बारी आये होंगे शीखने के लिए आपको हर चीज मालूम है अपने को सूपर कॉन्फिडेंट बनाओ है कि येश पर रहे होंगे जुकना आता ही नहीं है सर मैंने सरेंडर कर चुकी लाइफ में अपूरा तरह से सलंडर करना एक अलग बात है लेकिन जुकना अलग वनाओ ये स्लेंडर करते गते सीरेंडर बारा उन्निस वस्ती चीक है मैं ड़न मनाव करन साब की साथ साथ में ग्रेड होंगी लाते हैं हाँ हाँ है करन साब यहीं डेटा बर्थ है रहां कन्फर्म सार सार हां जी सार पीमें त्री चार दुच्छे और एक सार साथ राइवर थ्री कंडुक्टर फोर है प्रभू सार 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 बिलकुल प्राइट नेरे बेटे का भी यही है थैंक यहीं नंबर हो गए फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन यही है करन साब मिशिंग नंबर बिलकुल यही है चीक है चलिए तो करन सर बिटिया की लाइफ में अभी तक कितने हर्डल्स कितनी दुख तकलीफ आपको लगती है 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 यह सर जी आई बिटिया नौ साल की यह भी ज्यादा बड़ी एज नहीं है आप देखो के वह पढ़ाई के अंदर बहुत अच्छी है बिटिया को भगवाने बहुत अच्छे बुद्धी दे के आशिरवाद दे के भेजा है बट फिर भी कहीं न कहीं पे वो अपनी मनमानी करती है और आपको उसकी मनमानी के आगए जुखना बड़ता है बिल्कुल ठीक है जी जी लाइफ में अगर उसने कह दिया कि आज मुझे मैंगो शेक पीना है तो आपको कहीं से भी जाके मैंगो लेके आना पड़ेगा जी जी क्या मैं कह सकता हूं जी कोई भी काम करती है बहुत शिदत बहुत दिल से स्टार्ट करती है बट उसको 40-50 परसेंट पहुंच के ही खतम कर देती है कि नहीं मैं नहीं करूंगी है दिल उचट जाता है बिल्कुल सर अगर आपकी बिटिया को मैं दो आप्शन दू टीवी देखना या बुक्स इस यह है आशिरवात को बिटिया कभी भी टीवी को देखके टाइम किल नहीं करेगी वो बुक्स के साथ है दाट इस आर लास्ट ऑप्शन कर तो यस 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 लास्ट एंड बेस्ट वान आलसो अब आप मुझे बताओ आपकी क्या क्वेरी है इस डेट आप वर्थ को ले इस देर वो जो वही बात है भी पूरा तरन सर उसके लिए एक ही चीज है अभी बिटिया जब पढ़ाई करती है तो उसका फेस किस तरफ होता है असर ज़ाधा तर ईस गी तरफ होता है अभी यहीं करवाना है जैसी फेस एस इस में गया तो पीड हमारी वेस्ट में चली जाएगी और बिटिया वहीं करना है और जब बिटीया स्क्राइगी तो फेस चला जाएगा नौर्थ में और बैग चले जाएगी South में प्लिकर अभी बिटिया को आमें देना है घ्यान अभी बिटिया को opportunity नहीं चाहिए अभी चाहिए घ्यान 11th class में आने के बाद चलेगा घ्यान ठीक है जिरे तो अभी घ्यान चाहिए तब opportunity चाहिए तो 11th class के बाद जाएगी opportunity तो इसके पीट जो है साउथ में हो जाएगी और फेस जो है वो नॉर्थ में चला जाएगा बताओ बिटिया के नेम के स्मेलिंग क्या है नदर यादर आगे फिर पंजाब और न्यू डेली नपी जिए मेरे चाचा करना मिशच रहुत है यह चौदमे साल में हुई हमारी शादी के बाद, चौदमे साल में हुई तो मेरे चाचा IPS अफसर्द पंजाब में उनको था कि बच्चा हो, बोलते थे फलाँ जगा मत्था टेको ऐसे करो, हमेशा उनको पुई उनकी डेथ के बाद यही डाइड आफ लिवर कैंसर, उनके बा कि बुलाते जादा नदर ही है इसको सारे बुलाने की कोई वाइबरेशन नहीं सर, जो भी कुछ है, हम उसको लिखके सूपर स्ट्रॉंग बनाएंगे, जी सर, आप राहूल भाई का नंबर ले लो क्योंकि इसमें ना वर्किंग करने पड़ेगी, इसके नेम के स्पेलिंग 43 के 7 पे आ रहे है, जो कि उसको अच्छा आशिरवात तो दे रहे हैं, बट उसके साथ उसकी health issues बढ़ाते जाएंगे, भढ़ते बढ़ते, तो इसलिए आपो क्या करना है, नेम के स्पेलिंग को सबसे पहले change करना है, और change करके जितना जल्दी हो सके, official on the records में इसको change करवा पाएंगे आप, ठीक है, ठीक है, ठीक है, नदर जो है, वो भी अच्छी vibration पे नहीं आ रही, वो चार पे आ रही है, वो और hudels देगी बिटिया को, ठीक है जिए, और black, dark blue और white कपड़े बिटिया बिल्कुल नहीं पहनेगी, लिख लो आप, अच्छा जी, black, dark blue and white, white भी न सब्सक्राइब करो, कभी-कभी शादी का हो जाए तो हो जाए, नाव के नीचे का हिस्सा, इंप्योर होता है, वहां कुछ भी प्यास है, उसमें कोई दिक्कत नहीं, अच्छा नाभी के निचे ठीक है, अभी ये नेम के स्पेलिंग 43 पे आ रहे हैं, जो कि non-sportive है, इसको क करना पड़ेगा, आप राहुल भाई का नंबर आपके पास है, आप उनको कॉल बेक करिएगा, मैं इसको ठीक करके दूँगा, आपको, पीटिया के लिए आशिरवाद है, मेरी तरफ से, उसके बर्ट हड़ेगा, जी प्रिया मैं, आप बताएगा, प्लीस, हां जी सर, बना आच पर आती है, बहुत बढ़िया, पूनम कोल, बताओ फिर क्या पूछना है, सर, हेल्थ कराब रहती है, इसकी हर समय, तो सारी जिन्द की खराब रहेगी, हां, वो तुमेले बच्चे दा जनम देना आगा, ओ, दसो पी, राहुल भाई, एक मुन, एक मुन, एक मुन, जी प्रिया मैम, अब आप अन्म्यूट करें, जी, एक मुन, जी मैम, वो तो मैंने बता दिया, कि भाईल तो खराब रहेगी, रहेगी, आप इसको वाइड कपड़े, और येलो कपड़े नहीं पहनाएंगे, अगर मैं कहूं कि सिस्टर जो है, वो बॉन लॉयर है, तो सही है, गलत है, यहां, बॉन लॉयर है, बट वो है नी, लॉयर बनी नी, बट हां बॉन लॉयर है, बहस में आप उससे जीत नहीं सकते हैं, यह यह फैक्ट है, और बॉन फॉर फैमिली, जितना चिंता इसको लगती रहती है ना, फैमिली की, शायद उतरी चिंता आपको नहीं है, नहीं, मेरे को तो है, उसको हाँ, ज्यादा है, उसको ज्यादा है, मैं इसको ऐसे कहूंगा, उसको हर चीज में है, अगर किसी को घलती से जुखाम लग गया, छीक भी आ गई, तो बस देखो फिर उसको कैसे काड़ा किना जाएगा, वो मेरा, मेरा ज्यादा है, उसका नहीं है और ने को मेरा ज़्यादा है सब के लिए शादी हो गई इनकी हाँ हाँ दो बेटे भी हैं ओके शादी को कितने माक्स फिर शादी को बहुत साल हो गए कोई बात ने कितने माक्स मिया बीवी की बंती कितनी है वो बता दो बस मुझे इसके हस्बिन का नहीं पता डेट ओपर बात मुझे डेट आपर चाहिए नहीं मुझे सरब यह पूजना बंती कितनी है बंती है बस ठीक है तो अच्छा अशिरवाद है हम उसको नहीं चेड़ेंगे जो भी कुछ करे शी इस साइलेंट हां तो फिर स्टोरी खतम होगी ना उसने असर कर लिया कि भईया मैं मैं इस मैं अपना जो भी है वो उनके नाम कर देती हूं कुछ भी कहें वो सबसे बड़ी है वो कहती है कि मैं कुछ जब जो सुनने वाला इंसान नहीं है तो मैं कुछ बोलती नहीं कुछ भी यह शादी कपकी तूट चुकी होती अगर आपकी सिस्टर ने इसको समझ लिया बहुत आश्यरवाद है तीसरा भी नशन्सर उलिदय को दोनेकी तना मतलब इस लग को बेदा कर चुक ब Webb हम other करें साक दे दिया वा मतलब से स्वाइन करवाओ 43 डेज जी सर जी स्थांक यू सो मसर थैंक जी परमूट रादे रादे अवा जारी से मुझी बिलकुल आरे डियर बिलकुल आरे यू प्लेंट पे आरे डियर मैंने आपको थोड़ा एक्जांपल दिखाया कि कैसे हम प्रेडिक्शन करेंगे क्योंकि यह आपकी और मेरी आत्मा है यह बहुत बड़ा सा से लोशो गरिक्ष Kenneth बना वाऊऊ यह जे जो हम लोशोग समझ रही है न यह आपकी और मेर्या डीयर ने है यह हमारी आत्मा है और जिस विक्ति ने इसको समझ लिया वह समझो लोशो ग्रिड का माहिर खिलाडी हो गया बना लो अपने अपनी कौपी में ये पांच दो तिन मिंट का आपको समय दे रहा हूं अब ये बनाओ आपको बहुत कुछ चलेश बाइस बना लो बनाओगे तो सीखोगे तो कुछ कर पाओगे प्रभू जी राइट कि सुन लेंगे बना लेंगे हो जाएगा ये कर जाएंगे कर देंगे वह कभी हुए नहीं है आस्ता है आपको अपनी आपसे मिला रहे हैं अभी कि आपके लोशो करीड में भगवार ने क्या धिया है जैसे मैं प्रिया मैडमों कह रहा हूं कि उनकी सिस्टर की मैरीज कपकी टूट जाती अब ये बची क्यों क्योंकि उनकी सिस्टर ने अपने इसको को ठोड़के उनके पति देव ने जो कहा उन्हेंने उसको असेप्ट कर लिया और यही अगर कोई दूसरी लेडी होती कब का डिवोर्स हो चुका होता रोज मेरे पास ऐसे तीन जार दीन चार केस आते ही आते हैं इसी तरह की डिटा बर्थ वाले जी जी डियर प्लीज अब मैं सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं यह लोशो ग्रेट अपने पेपर बुख पे बना ठीक है बनाओ उसके बाद जो सब जैसे यसके उपर लिखते जाएंगे वैसे वेसे अपने अपर लिखते जाओ उस बात को समझनेगे कुशिश करो यह आप से अपने आपको रूबुरू कराये आ जाएगा किससे बरकार की बलेसिंग आपको मिली है क्यों म ळागा जी साड़ू करें सर लिए तोस्तो टोटल जो है हमारे पास एक वर्टिकल प्लीन है लिख लो पहले वर्टिकल वर्टिकल प्लेन कौन से वाले है 4, 3, 8 पहला प्लेन इसके बाद है 9, 5, 1 और लास्ट है 2, 7, 6 तीन होरिजॉंटल प्लेन है कौन कौन से हैं जी 4, 9, 2, 3, 5, 7, 8, 1, 6 और जो सबसे जवर्दस प्लेन है डाइगनल प्लेन वो है 2, 5, 8 प्रॉपर्टी प्लेन लिख लो चाहे इसके आगे क्योंकि बार-बारी कुष्टन ये लोग आपसे पूछेंगे मैं कब प्रॉपर्टी परचेस करूंगा ये ही वो आशिरवाद है जो प्रॉपर्टी का इंदर मिलेगा ये है गोल्डन लख फ्लेक्टर सब कुछ इसी पे निधारित है क्योंकि जब मैं पढ़ाता हूँ तो 15 दिन हमारा ये ही समझने में निकलता है जिसको ये समझ में आ गया उसको पूरी की पूरी प्रेजेंटेशन देना प्रेडिक्शन करना समझ में आ जाएगा सबसे बड़ी चीज है आज जो हम समझेंगे वो सिरफ वर्टिकल प्लेन के बारे में समझेंगे कल हमारी शाव को क्लास होगी फिर नौ बजे तो हम कल होरिजॉंटल प्लेन और डाइगनल प्लेन के बारे में समझेंगे आज हम सिर्फ वर्टिकल प्रीन के बारे में समझेंगे वर्टिकल प्रीन है फोर त्री एड नाइन फाइफ बन तू सवन सिक्स उपर से नीचे जाते रहे देखो यह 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 ऐसे वर्टिकल यह वर्टिकल यह वर्टिकल यह होलिजॉंटल यह होलिजॉंटल यह होलिजॉंट सो सबसे पहले लिखो लोग आके आपसे पूछेंगे बाई साब या मैडम क्या मैं पॉलिटिक्स जॉइन कर सकता हूँ या कर सकती हूँ लिखो लोग आपसे आके पूछेंगे क्या मैं पॉलिटिक्स जॉइन कर सकता हूँ या कर सकती हूँ तो आपने पॉलिटिक्स को देखने के लिए क्या देखना है 438 पहली रो अब क्या करो इसके साथ साथ ना हर बॉक्स के अंदर जैसे बॉक्स बनाए ना यहां पर लिख लो 33.3% इसको ऐसे करते हैं इसको रब कर देता हूं यह आपको असानी देतेगा और इसका कलर भी चेंज करते था हूं 33.3% हर बॉक्स में लिख दो 33.3 यह ना इस बॉक्स की वेल्यू है हर बॉक्स की जो वेल्यू है वो सेम रहेगी 33.3% 33.3% 33.3% 33.3% 33.3% एक देट आ बर्त लिखो 19 जून 1970 19 जून 1970 वन सिक्स साथ और एक आठ ड्राइवर आया वन कंडुक्टर आया छे मिसिंग नंबर है नंबर टू नंबर थ्री नंबर फूर नंबर फाइव नंबर एट लाउल भाई सबको बोलो इडिट आ बर्त लिखे 19 जून 1970 जी उननीश चै उननीश सो सतर किर्पया गरगे अपनी काड़ारी में नोट करें और सब्सक्राइव नंबर आएगा थ्री लिखने के बाद सर ने बताया 438951276 जो वर्टिकल प्लेन के बाद कौन कौन से इसके अंदर प्लेन बन रहे हैं ये भी देख लेना और साइड में लिखते जाना और पूछने वाड़ों आप से इध्यान अखना जब भी आज के बाद कोई आप से मेल या फीमेल आके पूछती है क्या मैं गौर्णमेंट जॉब में जाऊं या प्राइवेट जॉब में जाऊं तो गौर्णमेंट जॉब के नंबर भी यही है 438 लिख लो कोई पूछ लेता ना मैं क्या government job में जाओ या ना जाओ तो उसके नंबर भी यही है 438 कोई पूछता है क्या मैं politics में जाओ या ना जाओ उसके भी नंबर यही है 438 तो मैंने आपको इस date of birth दी है 19th June 1970 क्या इन व्यक्ति विशेश को politics में जाना चाहिए चैट में लिखो yes or no जो yes लिखे या no लिखें आप चैट में लिख सकते हो शिपरा अगरवाल जी लिखा है no सभी सभी ना बोलने है बाई सब नहीं ना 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 बोले जा रहे है सर अच्छी बात है यह recording करके ना आप इनकी मम्मी को भेजो यह recording करके जिन जिन बच्चों ने ना बोला है इन भाई साब की मम्मी को बिजवाओ बिजवाना पड़ेगा सबके इनकी मम्मी नहीं यह जो भाई साब है 19 जून वाले उनकी मम्मी के पास उनकी मममी के सबसे सबज़दार है अरुना जैन मैडम को तो भाई आध ड़ाव करवा इंसे बात कर आपको क्या लगा ऐसा कि यह बाइसाब जो है यह पॉलिटिक्स पे जाना चाहिए एक तो बन बन है होनी तो मैंडम सबके पास यह आप और मैं नाइन्टी पैदा हुए सबके पास है और डबल नाइन भी है तो अज़िए और सेवन भी है केटु का नमबर मैंडम सारी बात छोड़ो ख्लास में अटेंशन है या नहीं है आपका हां है ज़िए इसमें फोर थ्री एट होगा तो इसमें भीजेंगे अन्या था नहीं भीजेंगे इसमें 438 है नहीं है अच्छा गौरब भाई आपने आ क्यों बुला सर मैंने इसलिए बुला बिकस मुझे पता थे राहूल गांदी जी का है मैंने जी बॉला कि वो पॉलिटेक्स में हैं इसलिए इसलिए येस देखो वो है नहीं वो है नहीं वो है नाए गई है एक्जाट्ली सर मतलब विकेज इस देर सो आई जिस सेड येस आई डिली वाट यू सेड़ी वो बॉन नहीं है अगर कोई और होता ना तो उसको भाई फिर आप डर गए शायद कि मेरी बात से कि हम उसकी मम्मी को रिकॉर्डिंग बेज देंगे और अच्छा है न मैंनीगे इसकी बारे आपसे बाद नहीं है बट आप समझो कि हर नंबर का अपना अपना प्रभाव है हमारे राहुल गुवलानी साब जो है वो पैदा होते हैं अठारा को और इनका कंड़क्टर भी जो है वो थ्री है तो कलको राहुल भाई कहते हैं कि मैं राजस्थान से चुनाव लड़ना चाहता हूं तो बिलकुल इजाजत है जिन राहुल भाई से अभी हम सब सम्मोधित हैं जो हमारे इस प्रोग्राम के सुत्रधार हैं लेकिन अगर राहुल गांदी जी कहते हैं कि भाई मुझे देखो वो बॉन विद्धा गोल्डन स्पून है आज तक राहुल गांदी जी ने लाइफ में कभी टमाटर या कोई और चीज नहीं परचेस की होगी वो सब दिखावट अलग कानी है क्योंकि उनके पास भगवान का आशिर सबसे सबसे जबर्दस डेटा है पैदा होने के लिए जो भी लोग उन्निस को पैदा होते हैं वो लाइफ में जरूर कमाल करते हैं और वो अलग बात है पीछे कंड़क्टर आठ लग गया तो फिर टाइटाइफिश उन्निस तारीक इस पूरे मंथ में एक से लेके 31 तारीक सबसे स्च्राओंग लैटा नोट कर लो अब कुछ लोग अपनी तरवार निकालके आजाएंगे सर वो तो कार्मिक नमबर है और कि वह वी तो समझजदार है न वो भी तरवार निकाल लिए आजाएंगे सो तो प्रॉप कर्निक नंबर है उस और है उससे होगा क्या उस गरीब आदमी से कि भी किसी ने पूछा कि भाई तो उन्नीस को पैदा होना चाहता था कि भगवान ने पूछा तो उन्नीस तरीको फैदा होना चाहता है नई कार्मिक नंबर एक इतना ड काईवाला सब्जेक्ट है कि लोग इसको दो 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 दिन तक बैठके ड़राते हैं ना तो मुझ से किसी ने पूछा भाई तो 17 प्रक्राइब होना चाहता है मुझे कहते बहुत शकून मिल जाता जी शर्मा जी आपने में हाँ बोल दिया था क्या शर्मा जी अन्मिल कर लो जी कर लिया सर बिलकुल आपको भी लगता है उसको हाँ 438 तो डेटो बर्थ को जाना चाहिए था बिलकुल बिलकुल मैं यह पूछ रहता है संदीर से बात करना चाहता था कि सर मेरी डेटो परते हैं 24 वन जन्वेरी 1970 शर्मा जी पढ़ा लूँ पहले यह तो हम गुफ्तगू करते रहेंगे तो सारी जिनकी खत्म नहीं होगी पर जो पढ़ाने आया हूँ लो लिखो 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 बोलो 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 बात यह थी सर कि वो मैं तोड़ा गन्फूज हो रहा था अपने नेम नंबर से और डेटो बड़ से कि मेरे में कंडेक्टर भी बना रहा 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 राएं ड्राइवर भी सिक्स आ रहा है तो कोई बात है अच्छा अशिरवाद है ना कॉलिज में कितने अफेर की है आपने सर ये तो बात सही है आपके मैं तो यार बहुत कुछ सही कह दूँगा पीछे तुआ बाभी दूब जाएगी लेगे लाइब में सर आपके खते ने सिक्स वारे लगजरी लगजरी वगरा तो कुछ एह नहीं लाइब में सर मुझे फीज कहा दी आपने मैंने अर्विन सूर सर को फीज दी मेरी लगजरी आ गई आप मुझे फीज मेरी लगजरी आ जाएगी अभी समझते इस बात को दबल शेवी क्या बहुत है चौबिस तरीक सबसे पिटी हुई डेट अबर्थ है तो अधूरा घ्यान लेके खुश मत हो जायकर हो चलिए परपस मेरा यह है समझाने का कि आपको लोग आके कुईरी करेंगे तो भाईया लोगों प्रेडिक्शन करोगे तभी तो पैसा आएगा तभी तो माया आएगी तो अगर कोई पूछता है आज भी पूछ लेता है कि यार एक बात बता क्या मैं पॉलिटिक्स जॉइन 33% 33% मतलब अगर 4 गायब हो गया तो क्या रहा 66% अगर 4 के साथ 3 भी गायब हो गया तो रह गया 33% और अगर 438 तीनों आगए तो 100% हो गया जो चीज जितनी स्रॉंग होगी उतना आशिरवात देगी अगरा मुझे बात मुझे आप दो मैंने पहले वह एक मैंना पहले बदाता तो मैं एलेक्शन लेटने था हूँ चलो अगली वाली लेड़ा भी दो जाली लेटने लेटने के तुरे को और स्ट्रॉंग होके करवाएंगे जी चलिए आगे बढ़ते हैं 438 plan for your government job and your politics प्रेयर आप अपनी ब्यान से जीत नहीं सकते हैं इन्होंने का यस और वो पती के आगे चुप हो गई पती की date of birth इनके पास थी नहीं वहना मैं कहता है पती की date of birth भी दो फिर बात से जी स्टॉप शेरिंग भी कर दो से अब 438 बोलता है कि आप प्लेन को ध्यान से समझोगे he's saying that he has the courage मनलब उसके अंदर discipline courage दोनों है आठ चार और आठ से और तीन नंबर का फर पूर ग्यान है जो लोगों को बांद गे रख सकता है राइट अपने समहा में तरेच और बाकी सब चीज़े तो राहूल भाई है उसके पास जबर्दस क्या चीज़ हो जाती है logic logic आठ चार और दोनों logic logic और तीन नंबर क्या बीच में आ गया ग्यान अभी मैंने क्या बोला करंळ सर को कि बिटीह क्या लेगी टीवी यह बुक्स लेगी लेगी हमें पता है तीन नंबर वाला बिना भुक्स के रही ही नहीं सकता तो जितना वो ग्यानी होते जाएंगे फोर थ्री एट वाले उतनी मुसीबत सामने वाले के लिए हो जाएगी अब बहुत बड़ी बात यह है कि इसमें दो तरीके की चीज़े आपको समझ जाएगी एक किसा फलाने फलाने की पास या मेरे गास तो फोर थ्री एट है मैं तो पॉलिटिक्स में नहीं गया पर आप अपने घर में अपने ऑफिस लेवल पे देखो कि बाकी सबसे जादा पॉलिटिक्स लेवल के मनलब उस लेया says लेफ नभी कर सकते हो अब उसके अंतर स्थे प्रसेंटेस गटा लो हम इसको बहुत ढीप से पढ़ते हैं समझ लेते हैं जैसे मेरे पास चार नहीं है तो मेरा discipline उस चीज़ पे कम हो जाए मेरे तीन और आठ से मुझे ग्यान आपके साथ हूँ पिछले इतने समय से आप लोग मुझे जानते हैं तो ग्यान मेरा देवेड़ है भड़ता जा रहा है क्योंकि तीन नमर अलड़ी एक्टिवेट हो चुका है conductor तीन मेरा एक्टिवेट हो चुका है तो discipline knowledge यह 438 का superb combinations है ठीक है अब यह पूरा combination आपको government job या politics या नेतरत्व करने के लिए बड़ा जबरता sport करें आठ है Saturn का authority का judgment का समझदारी का logic का राइट मोनिका जी अभी सर आएंगे अब हम सीखेंगे 951 अब बहुत साथ लोग कोश्चन आएगा कि सर बहुत सारे ऐसे निता हैं जिनके पास 438 पूरे नहीं फिर भी वो अच्छे निता हैं एुचे निता हैं आएगँ नॉब फू. इसका क्या करें जी उसने 4 3 8 नहीं है बिलूब जो और पर भाकर जी फिर जबाब देतें आपको तो उसका क्या को और ऊसको भी समझेंके अब बड़े बड़े नीता है नेक्स समझने के बाद यह बात संधेंगे तो तो थोड़ी रिकॉर्डिंग सुना दू बच्चों को बहले सुना दू सर इंट्रस्ट इनका और जागे हम तो देने के लिए आए हैं इंट्रस्ट आ रहा है तो फिर आगे बढ़ा इस बात को इस चर् दे के जाएंगे हमें कोई कुछ नहीं रोकने के लिए से यस आगे बढ़ते हैं इसी संदर्ब में एग्जैटली आगे का प्लेन और पीछे की प्लेन का कॉमिनेक्शन कैसे आगे कनेक्ट कर रहा है वह आप समझते हैं सब प्लेन पर चलने हैं हम लोग सब्सक्राइब आज मैं तीन प्लेन ही पढ़ाऊंगा बाकी हम प्लेन जो बाकी पांच प्लेन है वह हम कल पढ़ेंगे ड़न सब्सक्राइब चला दो सब चला रहा हूं डियर चला रहा हूं दोस्तों अब आपके स्क्रीन पे आ रहा है लोशोग्रेट रहुझार वीडियो हो इस खलियर बिलकुल आपना copy pencil उठाएं और यह लोशो ग्रिट बनाएं 492-357-816 आज के बाद आपने क्या करना है दोस्तों कल सुबह आप बैठें एक निया रिजिस्टर ले और इस लोशो ग्रिट को डेली आपने 15 टाइम्स बनाना है कैसे बनाना है यह भी आपको अगली स्लाइड पे दिखा दिया जाएगा आप वैसे चाहें वैसे बना सकते हैं बट ओन्ली 15 टाइम्स कोई कहता है कि मैं जादा करना चाहता हूं तो दर्फिफ्टीवन टाइम्स बस दो ही अलाउद है या तो पंदरा दफा यह फिफ्टीवन जादां कि यह कितना बड़ा आपका पैसे का सॉलूशन सो सकता है इस इस और वह फिफ्टे स्क्राइब प्रॉच्प कर अब तो यह ने बहुत तपस्या की और जब तपस्या कहीं चल रही थी तो भगवान को लगा कि बहुत इसने पेश्ट दिखाई है तो उन्हों ने उस उसको अपना आशिरवाद दिया आशिरवाद कैसे दिया कि उसके आश-पास 7 दिन और शात राते बरसात करवादी इतना पानी बरसा इतना पानी बरसा कि वहाँ पे सब कुछ जलमगन हो लिए उसके कि पीट पर कुछ नंबर लिखे थे जो की बिल्कुल ऐसे जैसे अभी आपने लोशो ग्रिट मनाया है आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है आप देखें कैसे कच्छुए की पर नंबर लिखे तो लोशो संद्ध ने समझा कि मैंने इसको भगवान में मुझे इसको आशिरवार देके बेजा है उन्होंने इसके बारे में इसको डिकोड करना स्टार्ट करा तो अब हम आपको बताएंगे आगे कि उन्होंने कैसे इसको डिकोड किया दे लोशो नंबर अर सब्सक्राइब मैजिकल नंबर इंद वे दिया अरेज्ट बिल्कुल जब भी आपने नंबर लिखना है ऐसी लिखना है 492 35 57816 if you look that how the numbers are arranged no matter which direction you add them they will end up at sum of 15 कहीं भी direction में टोटल करके देखते हैं तो ये पंदरा का 6 आता है चेक करके देखें वर्टिकल होरिजोंटल डाइगनल देरा टोटल 8 रोस तीन वर्टिकल है तीन होरिजोंटल है और दो डाइगनल है तो टोटल देरार 8 रोस आप इसको कही हैं तो टोटल आता है 1 & 5 और इसकोल टो सिंगल डिजिट 6 कि जब भी हम निंडरोजी में बात करेंगे हम हर चीज को सिंगल डिजिट में लेके जाएंगे डोट बिलीव ट्राइब एम एंड देम अप इस अलसो फ्रम दा नाइन स्कुर अफ लोशो ग्रिट अट मैं बार बारी कह रहा हूं सब कुछ देन यहीं से गई है और इंडिया के अंदर हम इसी लोशो ग्रिट को हर दिवाली पे पूछते हैं क्योंकि इसको लक्ष्मी यंत्र भी कहा जाता है So much for some masters telling you stories about dragon tortoise with numbers on the back. I tell you the truth in feng shui. It was just an engraving found on the turtle's shell. But I guess people like to listen or believe the mystical stories right. It gives them the feeling that they are really in the mystical world of feng shui. So friends, now look at the screen. We will show you how to make a low-show grid. How to place numbers? First of all, number one will come. You will see 3 by 3 square in the middle of the center. में आएगा number one. इसके बाद आएगा number two. Number two जो है right hand side पे top पे आएगा. इसके बाद आएगा number three. Number three left row में center में आएगा. Then comes number four. Number four जो है left hand side पे top पे आएगा 3 के ऊपर. और इसके बाद आएगा number five. Number five जो है पूरे grid का भ्रहमस्तान है. वो 5 नंबर वहाँ आके set होगा. यह आपकी diagonal row पूरी करता है 4, 5, 6. तो one के right hand side पे आएगा six. Then comes number seven. Number seven जो है six के ऊपर आएगा. Then comes number eight जो की one number के left hand side पे आएगा. और बचा single number nine जो की top पे आएगा. देखी आप बना के देखी आप. आप आपने रोज सुबे अपनी copy लेनी है और उस पे पंदरा दफा इस ल जो शोग डिट को बनाना है. मैं अभी आपको सेंपल दिखा रहा हूं. मैंने पेले भी दिखाया था. आपको सेंपल को देखें ताकि आपको समझ में आ जाए कि इसको रोज बनाना है. दोस्तों अब बड़े ध्यान से देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ती इन वर्टिकल प्ले पहली है 438, दूसरी है 951 और थर्ड है 276. नाओ यहाँ गोई टू सी थ्री होरिजोंटल प्लेंस. होरिजोंटल प्लेंस को अगर आप बहुत ध्यान से देखते हो ना तो आपको समझ में आएगा यह हूमन बॉडी भी है कैसे ध्यान से देखो 492 इस अ है 357 इस अवर स्टमक यहां से लेके स्टमक का हिस्सा और 816 इस से नीचे लेक्स का हिस्सा यह प्यूरी प्यूर हूमन बॉडी भी बनती है ना कम्स दा डाइगनल रो यह बहुत जबर्गस्त रो है इस निम्रो लोजी की 258 और 456 कहीं से भी आप डोटल करके देखते हैं तो यह सीधा डोटल 156 पे आता है और अब बार बारी कहा रहा हूं कि इसी को हम पूझा करा करते थे पिछले कई सालों से कई हजार सालों से दिवाली में कारण वही है कि आपने चीज़ों को देखना है समझना है कि आप कैसे चीज़ों के अंदर से आशिरवाद ढूंड सकते हैं सारी चीज ही जहीं आएगे अब जुस्तों बड़े ध्यान से हम समझना स्टार्ट करेंगे हर ग्रीड के बारे में क्योंकि हर प्लें जो है वह बहुत चबरदस्थ आशिरवाद हैं हर प्लेंग जो है अपने आप में एक बहुत बड़ी ब्लसिंग से अब हम सबसे पहले समझेंगे थौट प्लें के बार इसमें हमने एक्जामपल लिया है शीला दिख्षी जी का 31st मार्च 1938 शीला दिख्षी जी जो है दिल्ली पे चीफ मिनिस्टर बनके रही तीन सालों पंद्रा सालों के लिए तीन टर्म के ओपर पंद्रा सालों लिखो 31st मार्च 1938 ट्राइवर आएगा 4, कंड़क्टर आएगा 1 और बड़े ध्यान से देखो 4 भी आ रहा है, 3 भी आ रहा है, 8 भी आ रहा है, हलाकि 3 कहां के 3 बार ही आ रहा है पर कोई भात नहीं, उस बॉक्स की जो कीमत है वो 33.3% है जो मैंने लिखवाया था ऐसे लोगों को भगवान का एक बहुत बड़ा आशिर्वाद पराप्त है, क्या आशिर्वाद है, दे हैव गौट वेरी शार्प मेंबरे, ऐसे लोग चीजों को भूलते नहीं है, अगर ऐसा कोई करसं परसं आपके पास आता है, और वो परसं ये पूछता है, क्या मुझे पॉलिटिक्स जॉइन करना चाहिए, तो सीधा आपको देखना है, 4, 3, 8, कैसे दिखेंगे, चलिए लिखते हैं, शीला दिख्षी जी की डेट अव बर्त, सबसे पहले हम लिखेंगे, शीला दिख्षी जी की डेट अव बर्त, 31st March 1938, तो अब इसको कैसे आप समझोगे, दिख्षी जी का ड्राइवर क्या है, 3 plus 1 is equal to 4, लिखके देखवा, 3 plus 1 is equal to 4, और अगर हम उनकी पूरी डेट अव बर्त एड़ करते हैं, 3 plus 1 plus 3 plus 1 plus 9 plus 3 plus 8, इसको टोटल आपने किया, तो इसका टोटल आता है, 28, 28 को फिर आपने अड़ आप किया, तो टोटल आया 1, तो शीला दिख्षी जी का, ड्राइवर है 4, कंड़क्टर है 1, अभी बाकी सब चीजों को साइट पर शोर दो, और आगे शेप्टर में आपको बहुत सिखाने को मिलने वाला है, अभी सिरफ यहीं पर फोकस करो, आपके जो जो कोश्चन आ रहे हैं दोस्तों, आपको हर ची चीज के ऊपर फोकस करो, क्योंकि होगा क्या, आपके मन में भी बहुत साथ कोश्चन चल रहे हैं, उनको प्लीज थोड़े टाइम के लिए साइड पर देजे, अभी अपना भी कल्कुलेट मत करिये, कि जी मेरा जो क्या है, क्या नहीं है, अभी जो मैं सिखा रहा हूँ, उ इकोल टू फोर, अब समझते हैं, क्या है, आप देखो, शीला दिख्षिज जी का ड्राइवर आया फोर, और शीला दिख्षिज जी की डेट अब बर्त में, तीन कांक तीन बारी आ रहा है, एक तो 31 से आया, एक मार्च से आया, एक 1938 से आया, तो तीनों आपने तीन की तरह प्लेस्मेंट कर दो, और लास्ट में, जो आठ हाया है, आपने उसको प्लेस करना है, तो इनकी ग्रिड कौन से पूरी हुई, 4, 3, 8, बाकी नमबर अभी मत लिखो, कोई जुरूरत नहीं है, अभी आपका जो चिडिया की आँख है, अभी आपका ध्यान पूरा का पूरा, स जही समझ में आना चाहिए, कि इनकी ग्रिड में क्या 4, 3, 8 है की नहीं है, अब लिखो, जैसे आपने पहले लोशो ग्रिड बनाया था, अब दुबारा से लोशो ग्रिड बनाओ पूरा, 492, 357, 816, और हर नमबर के नीचे आपको लिखना है, 33%, 33%, 33%, हर नमबर के नीचे पतलब 4 के नीचे छोटा-छोटा 33%, 9 के नीचे छोटा-छोटा 33%, 2 के नीचे छोटा-छोटा 33%, फिर 3 के, फिर 5 के, फिर 7 के, फिर 8 के, फिर 1 के, फिर 6 के, सब जगां 33% लिखतो, ये क्या है, ये पावर है उस बॉक्स की, गिरा 9 बॉक्स और सब बॉक्स के अंदर 33% की पास 438 है तो यह हुआ 99 परसेंट तो उसको 99 परसेंट नहीं मानेंगे हम इसको पूरा 100 परसेंट अगर शीरा शीरा लिख्शित जी का 8 मिसिंग होता तो हम कहते शीला शीजी के पास जो पावर है वो 66 परसेंट है 66 परसेंट आगर उनका फोर गायब होता, तो हम कहते शीरा दिख्षित जी के पास जो politics के जाने वाली रो है, that is only 33% और जैसे रहूल गांदी जी की डिटोपट लिखो आप 19 जून 1970 driver 1, conductor 6 आप देखो, उनकी grid में ना तो 4 है, ना 3 है, ना 8 है अगर रहूल गांदी जी, आपके पास आके कहते हैं, क्या मैं politics join करो, तो बिल्कुल उनके लिए मना है, यही चीज मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ कि कैसे आप life में questionों के answer देंगे, so यहाँ पे आपने कोई और number नहीं भरना, सिरफ यही चीज देखनी है कि शीला दिख्षिद जी का 438 कैसे आया, so these people have got very sharp memory, बहुत भगवान में इनको आशिरवा दिया होता है, अगर कोई parents आप से आके पूछते हैं, क्या मेरा बेटा life में government job में जाए, क्योंग अगर आप से आके government job के भी नंबर यही है, 438, इसमें प्रॉमिनेंट नंबर रहेंगे, 4 and 8, अगर इसके साथ-साथ, उस बंदे की या फीमेल की grid में पांच भी आ जाता है, तो ऐसा बंदा government job को जा सकता है, जॉइन कर सकता है, उसको धेरो आशिरवाद है, उस government job के लिए, यही चीज़ें आपको सिखाऊंगा, जैसे जैसे हमारा कोर्स आगे बढ़ता जाएगा, जैसे ही आपको किसी क्लाइन ने पूछा, क्या मेरा बेटा government job करेगा, तो आपको देखना है, 438, अब ऐसे लोग जो होते हैं, इनको बहुत ज़्यादा लाइफ में प्रॉब्लम आती है, किस चीज़ की? ये लोग फोकस होके काम नहीं कर सकते, जितना ये फोकस होके काम करेंगे, उतना इनकी लाइफ के अंदर सक्सेस स्टोरी आएगी, आप इनके पेरेंट्स को समझाएंगे, कि देखो जी, इस बच्चे को 16 गंटे पढ़ना पड़ेगा, तो जाके इसे गवर्नमेंट जॉब मिलेगी, क्योंकि ऐसे लोग जो होते हैं, वो फोकस नहीं कर पाते हैं, इसलिए लाइफ के अंदर इनको उतार-चड़ाव उतार-चड़ाव दिखाई देता है, ऐसे लोगों कि आप दिखोगे, क्रेटिविटी बहुत शांदार होती है, आप इनके हाथ की पेंटिंग देखो, आप इनके हाथ का खाना खाके देखो, आप इनके से बाते करके देखो, हर चीज में इनकी क्रेटिविटी बहुत चबरतस्त होती है, नो डाउट, दियर इमेजिनेशन पावर इस ऑल्सो वेरी स्ट्रॉव, क्योंकि तभी तो वो पॉलिटिशन होके दूरदर्शिता को देख सकते हैं, हर चीज में ऐसे लोग आपो दिखाई देंगे, वो हर चीज की उतर एनलिसिस करते हैं, यह प्रोजेक्ट ठीक है, यह प्रोजेक्ट गलत है, कितने डेप्थ में जाना है, कितने फंड्स चाहिए, कितने बंदे चाहिए, तो आप दिखो कि इनका इनलिसिस बहुत स्टॉंग होता है, 438 का, क्लेवर तो घर बहुत ही लोग होती हैं ऐसे क्योंकि जब क्लेवर नहीं होंगे, तो कैसे पॉलिटिक्स में जाएंगे, कि लोग तो कह देंगे, यहां सदक बना दो, यह कर दो, वो कर दो, अगर वो चलाक नहीं होंगे, तो वो शोव नहीं कर पाएंगे, तो ऐसे लोग आप दिखोगे, बहुत जादा चतुर चलाक होंगे, कि आप गए इनके पास इन्होंने प्रजट रिपोर्ट को देखा और कर दिया, कभी नहीं, ऐसे लोग आप देखोगे, इनको लाइफ की अंदर, हर चीज के अंदर, पढ़के, देखके, समझने के बाद ही, इनकोई जल्दी नहीं होती, किसी भी चीज की, हाँ, ऐसे लोग जो होते हैं, पंक्चोल बहुत होते हैं, आप देखना, अगर आपने को कहा है, कि बारा बजे आप मेरे पास पहुंच जाईएगा, तो यह भाई साम, ग्यारा पश्पन पर आपको वहां खड़े दिखाई सब्सक्राइगे, बिल्ट 100% रो, मैं 66% 33% की बात नहीं कर रहा हूं, मैं 100% की बात कर रहा हूं, ऐसे लोग बहुत पंक्चुल होते हैं, प्रिटिकल रो तो मैं आपो सम्झाई दिया, अगर आप पॉलेटिक्स में जाना चाहते हो तो 438 को देखना है, इस पीपला वाली श दिये, दुख, तकलीफ, परिशानी, हर्डल्स दिखाई देगा, आपने हर चीज की अंदर अपने आपको बहुत माहिर बनाना है, वरना ऐसे लोगों को दुनिया लूट के भी लेके जा सकती है, तो आपको कुसी भी चीज को हलके में नहीं लेना है, नॉन अथिकल तो होत से ही संतुष्ट होते हैं, क्योंकि यहां पे दो नंबर जो आ रहे हैं, फोर और एट वाले, यह कहते हैं, सुनो सबकी, करो मन की, तो आप इनके मन की था नहीं ले सकते, आपको हर चीज की अंदर इनकी बात सुनके, इनकी बात समझके, इनके साथ ही चलना पड़ेगा, वे लोग acceptance ही नहीं देते हैं, हर चीज पे इनको logic, logic, logic चाहिए, क्यों करूं, किसलिए करूं, तो आपको इनको समझाना पड़ेगा बैठके, कि बेटा इसको इसलिए करते हैं, इसको इस चीज के साथ आएगा, तबी मैं कह रहा हूं, कि अगर इनको गौर्णमेंट जॉब में जाना है, तो इनको 16-16 घंटे पड़ना पड़ेगा, no doubt, इनको भगवान इतने शाप memory दी होती है, अगर आप इनको दस साल पहले गोवा लेके गए हो, अब फिर लेके जाओगे, यह कभी भूलते नहीं है, जट से पचान जाएंगे, यहां पर यह शॉप थी, यहां पर य इसा मोबाइल नंबर आया है, जिससे इनकी बात तीन साल पहले हुई है, वो नंबर सेव नहीं है, यह नंबर को देख लिए ही जट पेचान जाएंगे, अगर कोई चेहरा इनके से मिलने आया है, उसके चेहरों को यह भूलते नहीं है, यह इनकी क्वालिटी में को समझा र सब्सक्राइब, कभी दिवार पर सर मार के देखा है, अपना खून निकलता है, देयार जस्ट लाइक तै, क्योंकि प्रॉब्लम क्या हती है, ऐसे लोग जो होते हैं, अपनी बातों पे जादा विश्वास करता है, शो हमेशा आपको ध्यान अखना है, इनसे बहस नहीं करने अगर आपने इनसे बहस करी, तो समझ लो, लाइफ में दुख, तकलीफ, परशानी हर्डल्स भर भर के आईगी, इनका कोई फ़रक भी पड़ेगा, वो तो बात कहके निकल लेंगे, आप लोग सोचते रहे जाए तो यार, ये क्या हो गया, ये कैसे हुआ, मैं तो ऐसे सोच सकता था, सो आज के बाद, जिसकी भी ग्रिड में 438 हो, आपा क्लाइट है, प्यार से समझ जाए, ठीक है, नहीं तो हाथ चोड़ता, कोई भाई सब इतना ही मैं समझा सकता हूं, आपको, क्यूंकि मैं आपको छोड़े चोड़े टूल्स इसले दे रहा हूं, आप जब इस सा जुड़ेंगे, मेरे पास आज 25,000 से उपर मिलों का डेटा है, जिनको मैं कंसल्टन्सी दे चुखा हूं, कुछ मैं दो चार वेबसाइट पे काम करता था, वहां मुझे करीब करीब जो है, 15 से 18,000 या 20,000 लोग मेले, सारी बात ही यही है, आपका जितना डेटा बढ़ा ह होता जाएगा, उतनी आपकी सक्सेस स्टोरी आती है, दोस्तों यह था हमारा 438, चलते हैं बागे 951, बड़े ध्यान से आपको हर रो को समझना है, जैसे पहली रो जो थी, अगर वो बहुत जबरदस्त पॉलिटिशन बना सकती है, तो यह रो कहती है, विल प्लेट, आपकी इच्छा शक्ति, आपकी इच्छा शक्ति जितने स्ट्रॉंग होगी, उतना आप लाइफ के अंदर बहुत ग्रू करेंगे, दोस्तों आप क्या करो, वर्ल्ड के 100 लीडर्स के नाम निखो, पॉलिटेशन, क्रिकेटर्स, एक्टर्स, जो जो आपको अच्छा लगता है, 100 ल लगेगा कि 75% to 80% लोगों के पास 951 होगा, जितने भी वर्ल्ड के टॉप लीडर होए हैं, टॉप पॉलिटीशन होए हैं, टॉप क्रिकेटर होए हैं, टॉप लोगों होए हैं, इनके पास 951 था, 75% विल पावर, यही चीज में समझा रहा हूं, यही चीज में बताना चाह रहा हूं कि कैसे आपको लाइफ में स्पोर्ट लेना है, इस निम्रोजी से, सबसे पहले तो इसमें आप नरेंदर जी की डेट अब बर्स लें, नरेंदर मोधी जी, 17 सेप्टेंबर 1950, जो विल प्ले कैसे आया इनके पास, इनके येर से, 1950 से, 951, वैसे तो मैं वो काया है, कि इनका ड्राइवर और कंड़क्टर निकालो, ड्राइवर इनका आठ हाएका, कंड़क्टर इनका पांच आएका, यह प्रेक्टिस करते रो, यह प्रेक्टिस अपने छोड़नी नहीं है, अगर आप जोड़ना चाहते हो, तो मैंने शुरू शुरू में 500 लोसो ग्रिट बनाया था, दोस्तों, आप अपना, अपनी वाइफ का, अपने बच्चों का, अच्छे-च्छे सब लोगों का, जिसको भी आप जानते हो, उनका आप ग्रिट बनाओ, बिल्कुल भी ग्रिट के बारे मे कोता ही नी बरतनी है आपने, जितनी ग्रिट बनाओगे, उतमें आपको लाइफ के अंदर इंपोर्टेंस समझ में आएगी इस बिद्या की, सो, 1950 से मोधी जी के पास 951 आ गया, ऐसे लोग के बारे में कहते हैं, ऐसे लोग कौन होते हैं, गंगा गए तो गंगा राम, और जमना गए तो जमना दास, सबसे जबरदस अड़ेप्टी बिलती इनकी, बिल्कूल ये ऐसे होते हैं, इनके चेहरे पे ना तो ओवर खुशी के भाव, ना ओवर दुख के भाव, बड़े ध्यान से समझना है इस चीज को, ना ओवर खुशी के भाव, ना ओवर दुख के भाव, कैसे, माल लोग किसी बंदे की पांच क्रोड की लाटरी लग गई, अब बंदा क्या करेगा, कल मर्सडीस लेके आएगा, नई चीज देखेगा, नई चीजे करेगा, बट ऐसा बंदा जो है, वो नहीं करेगा, बिल्कुल काम, शांती, ठीक है जी एक लाटरी ले थी, गुरुशी का था, पांच करोड की लग गए, उनके चहरे पे आपको एक्ट्रावर्णी भाब ने दिखाई देगा, और भगवाद ना करे, ऐसे किसी बंदे की घर पे आग लग जाए, चोरी हो जाए, एक दो करोड का नुकसान हो गया, तब उसके चहरे पे क्या होगा, बिल्कुल शांत के भाब, सो ये लोग जो होते हैं, दुख में ज़्यादा दुखी या खुशी में ज़्यादा खुश नहीं दिखाई देंगे आपको, गिफ्स डिटर्मिनेशन, हाँ, मुझे ये करना है, और ऐसे लोग करके ही दिखाते हैं, ये इनकी सबसे बड़ी खुबी है, प्रजि कहीं गिर भी जाते हैं, फ्लॉप हो जाते हैं, लाइफ में डाउन फॉल आता है, तब भी भगवान ने इनका साथ नहीं छोड़ता, और ऐसे लोग लाइफ के अंदर फिर दुबारा कामियाबी की सीडियां चड़ते हैं, और एक बार ध्यान अतना, ये जहां से गिरे होते हैं, वहां से नहीं उठते, भगवान इनको और वहां से दस कदम दूर पे खड़ा कर बाता है, ये इनको सबसे बड़ी बात होती है, लाइफ के अंदर हर नंबर का अपना प्रभाव है, आपको समझना है, क्योंकि मैं भी समझ रहा हूं अभी तक कि, इकिस नंबर से हमें क सबसे बड़ी कुलिटी है, हुमी टेरियन नेचर, बहुत चबरदस्त, आप देखोगे, इनकी लाइफ के अंदर हमेशा, बेस्ट गिवर इन लाइफ, हर एक की हल्प करते हैं, कभी हल्प को मनाने करते हैं, चाह कोई सुबह आये, चाह कोई शाम को आये, चाह कोई रात को आप देखोगे कि 951 जो है, बहुत ही इंटिलेक्शुल क्लास वारे लोग होते हैं, बहुत समझदार, बहुत चीजों को करते हैं, देखते हैं, समझते हैं, और समझाते हैं भी बहुत अच्छे दंग से हैं, यह इंकी सबसे बढ़ी अकोर्टी है, सकस्स डेफिनेटली मिल करेगी लाइफ में, इसको अंटरलाइन कर लेना, यह इनका बहुत बड़ा आशिरवात है, ऐसे लोग को लाइफ में 100% सक्सेस मिलती ही मिलती है, क्योंकि ऐसे लोग जो हैं, गिरते भी हैं, फिर भी भगवान इनको उठाता है, और लाइफ में बहुत बड़ा आयाम, बहुत उचाई पे इनको लेके जाता है, हथ योगी, अगर किसी बात पर अड़ गए, जैसे मोदी जी अड़े थे, कि भाइसा, मुझे नोडबंदी करनी है, तो यह लोग भी बहुत याद आप दिखोगे, हथ योगी होते हैं, किसी चीड पर अड़ जाएं, तो फिर आप इनको इनका चेंज नहीं करवा सकते, आपको इनकी बात मानते हुए ही, सलूशन निकालना पड़ेगा, वेरी मच बैलेज़ और सटिस्वाइड इन लाइफ, मैंने पहले भी बताया था आपको संतोशी, यह बैलेज़ बैलेज़ और इनको कभी भी यह नहीं होता, कि इनको यह चाहिए, यह चाहिए, यह चाहिए, बेको काम ने चाहिए, जो मिल गया, उसका बहुत अच्छा लगते हैं, थेंक्यू बूलते हैं, जो नहीं मिला, उसके लिए परियास जुरूर करते हैं, बट बावले नहीं हो जाते हैं, पागल नहीं हो जाते उसके लिए, परस्नलिटी जस्ट लाइक नील कंट महादेर, जैसे शंकर भगवान ने विश पी के दुनिया का भला किया था, इस पीपल आप जस्ट लाइक नाइन फाइफ वन क्योंकि यह लोग जो होते हैं, यह लाइफ के अंदर हर एक का भला ही सोचते हैं, यह कभी नहीं करते कि मेरा अपना प्रॉफिट इस में क्या है, नो, यह दा मोस्ट हेल्पिंग सोल इन लाइफ, तो दोस्तों आगे है एक्शन प्लेइन, एक्शन प्लेइन जो है, यह एक बहुत जबरदस्त रोक है, 276, एक्शन प्लेइन, इसमें आप डेट अबर्थ लिखें सबसे पहले, सचिन दंदूलकर जी की, 24th April 1973, driver 6, conductor 3, देखो, आया के नहीं आया, 24 April 1973, और देखो कितना शांदार सचिन दंदूलकर जी का ग्रिट भना हुआ है, देखो आप, 24 को किया तो 6 आया, दिखाई देरा आपको, 24 पे बनाया तो 6 आगया, और उसके साथ साथ आपने देखा, कि 24 में 2 भी था, तो वो 2 भी आगया, और 1973 से 7 आगया, यही चीज में आपको समझाना चाहरा हूं कि जिस नंबर को जहाँ जहाँ प्लेस करेंगे, देखो ना मोदी जी के पास 276 नहीं है, और जो हमने पेले डिटर बश ली ती शीला दिख्षित जी उनके पास 276 नहीं है, तभी कह रहा हूं कि जिसके पास जो है आपने उस से उस चीज को समझना है, तो सचिंद नुकर जी के पास 276 है, क्या कहता है 276, एक्षिन प्लें, ऐसे लोग जो होते हैं, इनको हर काम की जल्दी होती है, आपके पास ऐसे बहुत सारे कपल जाएंगे, जोगे कहेंगे कि सर हम तो शॉपिंग जाते हैं, और मैं इन से यह कोईगा, मैं आपने स्पाउ यहां पर ऐसे लोगों को बहुत जल्दी होती है, हर चीज के अंदर, मौल में गए, जहां देखा सेल लगी है, कूद पड़ेंगे, लेलो, होता क्या है कि घर में चाये पांच स्वेटर पड़े हैं, अभी सर्दी चार मिने बाद आनी है, बट नहीं, आज आये हैं, आज से लेल दिखाई दे लेलो, यही चीज इनको समझानी पड़ेगी, कि भाई साब, जल्द बाजी आपके लिए घातक है, हर चीज में इनको सोच समझ के डिसीजन लेना चाहिए, बहुत लोग आप से पूछने आएंगे, कि भाई साब, क्या हमारा बेटा स्पोर्स में जाएग तो क्या हुआ, वो स्पोर्स के लिए बना ही नहीं है, आप देखो, उनकी वो पूरी रोखाली है, 276 पूरी रोखाली है, यही चीज में आपको समझानी कोशिश कर रहा हूँ, कि जो भी लाइफ के अंदर आपके पास चीजे हैं, कैसे हमें उसमें से ब्लेसिंग्स लेनी ह आपके लिए नुकसान दायक हो जाए, आपने हर चीज को अपने समझना है, कहीं कोई ऐसी चीज ना हो जाए जल्द बाजी में, जो आपके लिए नुकसान दायक हो जाए, आपने ऐसे लोग को हमेशा समझाना है, कि बेटा, जल्द बाजी नहीं कर ले, जितना हो सके, डिसीजन लेने से पहले देखो, सोचो, समझो, फिर अगले स्टेप में चलेंगे, फिजिकल अक्टिविटी मैंने अब बताया था, कि टू इस हेड, सेवन इस अवर हैंड्स, एंड शिक्स इस अवर लेक्स, तो ऐसे लोग जो होते हैं, इनको हर चीज में जल्द बाजी होती है, पर आपने इनको बैलेस करवाना है, स्पोर्ट्स पर्शन मैंने बता दिया, आपके पास बहुत लोग पूछने आएंगे, क्या मेरा बेटा और मेरी बीटिया स्पोर्ट्स में जाएंगे, तो आपने देखना है 276, सिरफ दो स्पोर्ट्स उसमें नहीं आएंगे, एक करम बोड और एक चेस, वो सारे 492 में जाएंगे, आगे, आगे बताएंगे, ऐसे लोग की सबसे नहीं प्रॉब्लम है, पहले करते हैं, बाद में रिजल्ट के बारे में सोचते हैं, तब ही इनको तकलीफ आती है, पहले करते हैं, बाद में रिजल्ट के बारे में सोचत जाने के लिए कि कैसे आप इस एपिसोड में लोशो ग्रीट को बनाया और कैसे आपने तीन रोज के बारे में समझा अब हम अचलते हैं आगे जहां पर आपको समझाएंगे और रोज के बारे में बेसिकली होरिजंटल को कि बारे में जदिंग मतलब कुछ चीजे है यह जो आपको समझाएं कि इसे से रेलीटेड हम क्वाईज लेते हैं बाव जैसे कि संद सर्नेक बताये सकंटिंदल का एक साथ यह घ्री नहिं peeling लिया वोल्ड के ग्रेटेस्ट पे अगर देखे जहे हैं तो तीम सर रॉट मैं सचिन तिंजल कर गॉल्फिट सर वहने वेस्टनेसी गॉल्फिट सर इस बेस्ट वर्ड में किरकेट जिखत के बिल्कुल इसमें से दोग ही देखोगे तो 267 अपने आसपास मिलने वाले हैं अब यहां में पास जब हमने प्लेंस की बात करी थी 438 में राजनीती के अंदर आएगा तो एक वो कोशन आया कि ऐसे बहुत सारे निता हैं जो 438 में नहीं हैं सक्सेस हैं उनकी स्टोरी भी समझाई आए आपको वो सक्सेस क्यों हूँ 951 जवाला लहरू 951 इंद्रा गांदी के पास 6 बारी 1 बट आशिरवाद कहां से आ रहा था 951 से तो अगर आपके पास 438 नहीं है उससे भी सुपर स्ट्रॉंग जो चीज है वो है 951 और मज़े की बात यह है आप और मैं जो लास्ट सेंचरी में पैदा हुए हैं हम के पास वन और नाइन बिलकुल आशिरवाद के रूप में मिल रहा है असली खेल जो है वो पांच ने खेला है अगर वो आगया समझ में तो बहुत बल्ले बल्ले और जो नहीं है वो हम होगे यह थोड़ी है कि सिर्फ हमने स्टोरी सुना नहीं है एक हुआ था बहुत प्यासा था उसने कंकर डाले पानी पी रही है कारी कतम यह थोड़ी होने वाला है आपको पूरे लॉजिक के साथ समझाया जाएगा कि कि किस चीज को कैसे आंसर के साथ आपने अपना यह देखो यह रेमेडी तो है कि क्या है और यह विश्वास है साथ में अर्विन सूसन ने मुझे दो हजार ग्यारा में यह पढ़ाई का आशरवाद दिया था जिनका मैं आज भी तहे दिल से थेंक्यू कहता हूं और यह उसी रेमेडी के थूप मैंने अपने आपको और ए करम तो आपको ही करना था वो मुझे थोड़ी करना या संदीर सरको थोड़ी करना विनोत कामली नहीं बना उससे बढ़िया प्लेयर था जी सिंपल सा आपको जो चीज समझाए जा रही है वो इसलिए समझाए जा रही है अगर 438 आपके बच्चे में हैं उसको डाल दो ना उस फोकस एंजुकेशन में डाल दो ताकि वो एक IPS आया ओफिसर गौर्णन जॉब ले सके या फिर वो पॉलिटिक में इंटरस्टेट है तो उसको उसकी जगे स्पोर्ट किया जाए तू सिक सेवन है सर ने वेबिनार में बहुत बार बच्चों को यह गाइड किया है कि भी इस चीज के लिए बने हो उस काम में चले जाओगे तो तो काम का आनंद भी ले पाओगे और अपने जीवन को संतुष्ट भी कर पाओगे राइट जी आज से रिलेटेड जितने कोरी बंद रही है आज हमने जो जो सीखा प्लेन सीखा वन तो ने की करेक्टरस्टिक सीखी थोड़ी बहुत वहना पूरा डीप तो नहीं पर हमने कुछ जरूर सीखा वैलिएड हुआ लाइट में राइट इस वैलिएड से रिलेटेड जितने आपकी क्वेरीज हैं प्लीज उसके बारे में बात करेंगे अपनी डेटो पर तो हम बात करेंगे आपकी डेटो पर पर बात करेंगे पर पहले चार दिन सीखो जी सर कोशिण लेलू सर प्लीज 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 आइट पर बात करने अपना केमरा टकर呢 निहा जी, इस सिंपल सी कोश्चन था, मैं आपको इतनी यही बात, मेरी बात जो बोल रहा हूं, वो आपको सुनाई दे रही है, जी सर्थ, मैं क्या कह रहा था इती देर से, कि खाली बोल रहा हूं, आज जो पढ़ा है और कल जो पढ़ा था, उससे रिलेटेड, मैं डे परसन को और समझो, हम चाहते हैं, आप सीख के बात करोगे, तो हमको समझाने में असानी होगी, नहीं तो फिर जो मैं बोलूँगो, कर लोगे, और मुझसे पूछोगे, फिर कल किसी और से पूछोगे, अपनी लाइफ को कंफ्यूजन में करोगे, फिर वो गाए को हल्दी बारे अलो खिला देगा, अजया आपका ट्रस्ट जम है, परसो बात करेंगे, कल भी नहीं करेंगे, परसो बात करेंगे, अभी जो दो दिन से सिखाने की कुशिश करें, प्लीज वो सीखो, जी दुगल साब, आपने सर यह सही बोला कि जैसे 438 ने मेरे जो डेटो बर्त में ना, और 8 आरा, 3 मिसिंग है, आपका जो बोलेखना, 16 घंटे है, तो मेरे को बिलकुल सही बोला, आपने, मिरे को जैसे 16 घंटे पड़ता, फिर मैं, अपने फिर मैंने अपने पैटरेंट च तो आपके गौर्मेंट जोब में कर रहे हैं अब गौर्मेंट जोब कर रहे हैं और जी सर, मेरे ग्रिट में, जो आप बोल रहे थे ना, 5 नहीं होता, लोगों में, 90 परसंट, जो आपको बने चिंटे और फिरॉंद लोगों हैं, जी भी चुई बातों हैं, डूंडफं उप्योग पराहे हिंगर लोगों, बात की बात है, उसकी वेल्यू नहीं है, आप समझो कि आपको भगवार ने ब्लस करके धर्टी पे भेजा है अमिता बचन के पास नहीं है जिया बचन के पास नहीं है अभी शेक पापा ने उसको 500 क्रोड की प्रॉपेटी दे दी अजी आपने बोला था ना कि जो पखवान जो कि अधसे हुआ है जीरो से स्टार्ट करा फिर फिर मैं फिर सो पर आया हूं मतल्ड मेरे साथ ऐसे कई बार हो चुका है आगे और और जबरदस तरीके से होगा और ब्लेसिंश के साथ होगा उसको अच्छे तरीके से करोगे तो औ समझेंगे इस सारी पूरी ग्रेट से आशिवार कैसे लेना क्लास में समझेंगे अभी ऑगी सार आपके जो बोला था ना मैं उसे सैडिस्वाइड हो जो आपने बोला ना बिलुकुल हंटर परसंट असके साथ आपके साही है था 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 देवनाथ जी पुनाम सायर को ना दीशाय को सार मेरा क्वेरी से की आपने काल मेरा हिंदी बहुत अच्छा नहीं तो आगले दिन आपने बोले बोला थे कि जिसका बेशिक या बेशिक या डेस्टेनी नाइन और तीन है उसको नौन वेज नहीं खाना चाहिए तो हम लोग तो बेंगल से है तो मुसूरी डल मसूर डल और जो ओनियान जो लहसुन यह जो है यह क्या आप भेज में मैं जैनी नहीं हूं मेरे बाई ना मेरा परपस यह है कि मैं आपको जैन समंत के उपर पूरी जानकारी दूं मेरा एक छोटा सा परपस है लाइफ का जब मैंने विश्वास है इस विद्या के प्रती तो आपको अगर आपा ड्राइवर या कंडुक्टर तीन और नौ है आपको नौन वेज़ टच भी नहीं करना चाहिए आचा अचा अब यह मत कहना की अगेटरियन होते हैं नहीं एग बिलाओट प्याइज लस्षन खाओ कोई दिक्कत नहीं है पर एग और नौन वेज़ नहीं होगा आचा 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 इए यह मैंने छोट गे दिखोज़ गई जीवन में समझ आएगा क्या बत्ला हुआ है और सर मेरा जो ड्राइवर नंबर जो 7 है तो मेरा कॉन्फूशन बहुत रहता है यानि कि सर मेरा डेट अप बार्थ 16 ओक्टोबर 1985 है तो डेस्टिनी भी फोर है और कुवा भी 6 है तो कॉन्फूशन बहुत रहता है तो बता सकते हैं कि सर दॉक्स की सेवा करो टाइगर आई का प्रासट पहान वा फरख आजाएगा अचाए और बैस्टत किस नम कॉसरा एधक है और जिए टाइगर आई है ताइगर आई ज् Senin हैंगे वोम मतलम पहनो करो और ओक्स की करो कि लौत थे अगा उल्टए हा पहन से पहन सब्सक्राइब कोई भी हमारा जो प्लेन है वो कंप्लीट नहीं है मेरे आठ के आठ प्लेन कोई कंप्लीट नहीं है आप बताओ मैं बैठा हूं आपके सामने तो फिर उसके लिए हम लोग मतलब जैसे वो इनकी रेमेडीज के साथ फिर इनको बताते हैं मैं जिन्दा ही मैडम रेमेडीज के ओपर हूं जो आपकी देट और बर्ट है ना सेम वही देट और बर्ट मेरे ब्रदर की भी थी थी मतलब अब नहीं है वो तो स्वेंटी नाइन की एज में रोड एक्सिजेंट हो गया था तो जब आपने बताया था तो सेम आपकी है कोई बात ने मैं हमें बात यह है कि देखो भगवार ने हरे को कुछ लिमिटेड ओफर और ऑप्शन दी है उनकी लाइव इतनी थी हम उनके लिए हमेशा थैंक्यू प्रे करें को जिस भी जगह पर गए हैं हमें हमेशा ब्लेसिंग भेशती रहे हैं राइट र जुलाइग जुलाइग दोजार चार जुसका भी टूथाजन फोर जून में आगी ना बात वहीं आगी ना मैंने भी आपकी भागत ध्यान ने दिया में को तो अपनी चोट याद आई 2004 करती तो सत्रा ग्यारा तो वहीं है सेम से हैं जी हैं जी हैं जी हम समझना पड़ेगा कि हम कितना इसके साथ जुड़ सकते हैं आशिरवाद लेने के लिए अभी जैसे मैं देख रही थी कि अब जैसे मेरे बच्चे 2000 वाली सीडिस में तो उनके ग्रेट तो कम्लीट होती नहीं है मतलब किसी के तीन नमबर है तो किसी के सिरुफ चार नमबर है जो बच्चे आपके तोज़ार के बाद पैदा हुए आपने घरों में आपके आसपास जिस्दार हों बहुत सारे बच्च है राइट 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 आसपास सब जैने नोट करके देखो कि जो आप बच्चे 2000 के बाद पैदा है 99% बच्चे 90% बच्चे को कही ना कहीं 19 का या 9 का कही ना कहीं आकड़ा आया होगा तो वह इक डिफ्रेंस आया है अगा बाकी बच्चों को देखोगे they are not having a single relation very true relationship भी है तो distance वाली है तो दूसरे एक हमने बैठा है एक हमने एक ही घर में बैठा है तो वो सिर्फ बोलेंगे वाटसप कर दो ममा what you want क्या खना बना है वो भी वाटसप पूछेगा जाए बिल्कल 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 हाज जी वो तो अब हम लोग जबरदस्ती वाला की नहीं अब ये Sunday है तो आज सारे एक साथ बैठेंगे ही बैठेंगे मतलब ऐसे कुछ नियम बनाए तो उस जाए से एक वो हुती है अज की बार्दसर ही तो तीन यंग बच्चे अपनी फैमिली के साथ वरकल डिनर को आये पिजए तेनो की तीनो मॉबाइल पर इसनों अपने प्रचाइनगे है मज़र अब करे क्या ना उनको लेके तिसे आई होगी कि चलो फैमिली लेना पर हालत यह है कि तीनों के जिरों मोबाइल पर रावल भाई यह तो बहुत चोटी चीज है यह वाईवा नहीं कर सकते नहीं कर सकते लिए लो मनें क्या बोला कि चार और आठ हो क्या चाहिए लॉज कि हो अगर आपको अफोर्ड कर सकते हो चांदिये गिलास में पी हो रोज वरना लाइफ में इनको इतनी पर प्रॉब्लम आएगी इतने हाडल जाएगी कि यह खून की आंसुरों पड़ेंगे चाहिए दंदंदंदंसर मेरा मेरा क्वेश्चन यह था कि जैसे अब इनकी वो कंप्लीट नहीं हो रही तो जैसे इनको अगर कोई फील जैसे अगर अभी बेटा चोटा है तो उसको अगर किस तरफ उसका इंट्रेस्ट जगाए जगाना नहीं है पहले उससे पूछना है फिर चीज़ों को समझना है और उसके बाद दोनों को बैलेस्ट करना है राइट कि आपका बेटा काथ है मैं चाहता हूं और आप उसे कहतें नहीं बेटा तु तो एक काम करेंप्वूटर साइंस तो अलग सीजाए तू डॉक्टर बन जा आप ने थो क्या है डॉक्तर बंने के नंबर नहीं है देखो पंद्रा साल बाद क्या होगा बिलकुल बिलकुल यह कि नहीं होने दिना ना आपका है जैसे मैंने अभी वो जो नादर सिंग आये थे मैंने उनकी बिटिया को बोला कि जितना जुर्दी हो से के नीम की स्पैलिंग जाल रहुर में याराग ओगे आशेर आप्स खहुडलो ग्यारागा तो थे जिए गया ये वे धर्दी आपली बादे गूर्टेशु सेंयरे एड़े जैगुरुजी है जी रहुल भाइब जी नेक्स तदर मॉनिका शर्म ठोड़े फास फास पुश्ट लेदें जी मॉनिका मैम प्लीज नमस्कार सर जी मैम सर कोश्ट मेरा यह कि सर मेरे जो ग्रेड है ना जो आपने कराई मतलब शुरू के दोनों ग्रेड में एक एक नमबर मिसिंग है तो कुछ भी करती हूं मतलब अभी दखती है मतलब स्ट्रगल बहुत की है बढ़ कहीं पर भी सक्सेस्पुल नहीं हो पारी है पांस तरी को जाएंगे चार और पांस तरी को परसनली जाएंगे उसके अदर अपकी ग्रेड देखेंगे पसनल सो क्यों नहीं जा पार है वो भी समझागा अभी जितना समझा उससे रिलेटर को रही है समझागा जैसे 951 मेरी डॉटर का है तो वेसे वह देखूं वह अक्टिव है उस तरीके से एक्टिव तो मतलब अक्टिव नहीं है वेसे पर सब कुछ मिल जाता सब कुछ हो जाता है नमबर भी अच्छे है अगर आपकी मिल जाता है सब कुछ अच्छा हो रहा है चाह लेट हो रहा है दो लेट हो ना हम बहुत बड़ा हुआ बनाके बैठ शुके हैं निसर लेट भी नहीं होता पर जैसे आपने का ना कि उसके काम हो रहे है ना तो लब एक्जाम भी देकर आएक्जाम क्या एज है सर उसकी एज है बहुत लाइव में आशिर्वाद मिलेगी सर कंप्यूटर्स में जा रहे है तो ग्रोथ है वहाँ पर बिल्कुल है क्या डेटा बर्थ है परश्चन डेटा बर्थ बताओ सर ट्वेंटी नाइं चार को लेंगे ट्वेंटीन अक्टूबर दो हजार पांच बिल्कुल जाएगी मैं कोई दिक्कत नहीं के मूटर्स के लिए फोर नाइन टूबर पोर मिसिंग है फोर की रेमेडी डेलो राहुल भाई का फोन नंबर है डबल सेवन वन फाइफ नाइन 3-0 33-33 काल बेक कर लेना मंड़े को कल चुटी या रावल भाई की सरुशन दे देंगे आखो बिजिकली गौरब भाई अपना हाथ बपर करो कि देखो गौरब भाई वह अला वह अला वह अला हाथ बपर करो हाथ बपर करो हाथ देखो ये है विश्वास जो इन्होंने ब्रासलेट पहना है ना ये पहला ब्रासलेट जो है ये फूर को रिप्रेजेंट करता है कुछ बोलोगी तो आगया होगी स्क्रीन में वेट ही कर रहा हूं कि आप मुझे कब बोलने के लिए बोलो अरपाज यह मैंडम की देखो विश्वास है अगर विश्वास है तो बहुत कुछ है नाहीं किस सीच का सब्रेसलेट यह यह रुद्राक्ष का और क्रिस्चल है मैं नंबर फॉर जो मिसिंग है बिटिया का फोर नाइन टू क्यों पूरा एक्टिवेट करने के लिए सर रुद्राक्ष क्रिस्चल क्लियर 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 कॉर्ट्स वाला है आप राहुल भाई से मंगवा लीजिए और बिटिया के लेफ्ट हैंड में पहना दो ठीक है जरूर सर ठीक है ओके थैंक यूवरी मिश्चर अब दूसरी चीज एवरिटिंग डाट यू टोल तोडे वह सब क्लियर है एक चोटा सा चीज है कि 438 मेरे ग्रिड में कंप्लीट है ठीक है डिया बहुत सारी चीज़ें जो आपने मुझे बताई कुछ नहीं करती हैं राइट आमें चलेवरनेस कंगनेस नोवेर नोवेर ख्लोस राइट अब बताव फिर थाटियथ एप्रिल 1983 थीस चार उननेसो त्यरासी थीस चार उननेसो थासी थासी सर एटी थी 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 ओके ठीक है आट और एक नोच चार तिन साथ ड्राइवर थी चंडुक्टर वन ड्र मैं अगर कहूं कि गौरब भाई आपको जो है लाइफ में हर चीज के पीछना लॉजिक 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 चाहिए बट ऐसा नहीं है कि आप रिजिट हो आप सुनते भी हो मानते भी हो और उसको इंप्लिमेंट भी करते हो लेकिन अगर यही आपकी डेट अवर्थ होती थर्टी फस्ट फिर भूल जाओ फिर तो चार नंबर आ जाते हैं तो अब यहां पर आपको डबल थी का जो आशिरवाद मिल रहा है वह सौमेता का आशिरव करता हूं कि अपने आपको मत पापी बनाओ यह नौन वेज खांगी कोई नहीं आप नहीं अभी जो बाकी लोग पूछ रहे थे कोई भी धरम के आप हो कहीं भी आप रहते हो इंडिया औस्ट्रेलिया न्यूजिलेंड इंग्लेंड बंगलाजिश आपको नौन वेज नहीं खाना किनको नहीं खाना जैसे गौरव भाई तीन नंबर वाले हैं जिनका ड्राइवर कंड़क्टर तीन है या नौ है उनको नहीं खाना चाहिए देखो मुझे कोई शौंक नहीं है कि मैं आपकी छुडवाओं बट अगर मेरे कहने से आपने इंप्लिमेंट कर दिया और आ जी दूसरी चीज सर आज कल जैसे आज मॉडन की बात हो थी कि 2000 में जतने भी लोग हैं जददर बच्चे उनमें बहुत सारे नंबर मिसेंगे तो यह मैं बाद में ही पूछूँगा विक्स बेटे से रिलेटेटे चीज़े उसके डिट में टोटिल नंबर ही दो है वान कुवा नंबर आठ है 933 11-3 is equal to 8 और अब कुवा नंबर आठ है तो आपर मेर्ज यू आफ तो माइनस 311-11 माइनस विसके लिए रिकॉर्डिंग वेज़ों गौरोब है उसको पूरी तरह समझना कल की रिकॉर्डिंग मैं सुबह डाल दूंग ग्रुप के अंदर या अभी चैनल पर चले जाओ संदीव सब्सक्राइब है वहाँ पर पहली वीडियो ही वह आज कल आज सवे की लगी है शौप शौप अलूब जी घॉरव भाई घॉरव कि रहता है और इंट्रिलक्श्वल सेकस्ट लेकिन इसमें इनका जो काम होता है वह किस रहता है जैसे पूरा चैप्टर आएगा चाचा सब्सक्राइब नाइन फाइवन क्या देता है काम तो बहुत सारे काम पहले ड्राइवर कंडुक्टर को देख के करने हैं कि मैं जितने एस्टर लॉजर के पास गया उन्हें ने का तुम्हारा चूरे चौते में बैठा है तुम खाने पीने या काम करो अर्विन सूर से मिनने नों का बेडागर कर दी आपना खाने पीने या काम करके ड्राइवर मेरा आठ है कंडुक्टर मेरा वन है वाक्या पास करोगे सर मैं अभी रिलेट कर पा रहा हूं बहुत सारी चीज़ों को तो लुम्हार लेकिन हां रिलेट कर पार रहा हूं टोटल हंड़ड़ परसेंट बता क्या बात है काम कब होगा अमिताब बचन के पास एक्टिंग के कोई नंबर नहीं है लेकिन उसके पास शिदत है एक आशिरवाद है कि मुझे यह करना है और मैं करके दिखा सकता हूं बहुत माली करने वाले तो बनो यार उपर वाला आशिरवाद देगा क्या है कि 90 पसंट 92 95 पसंट आपको सारा कुछ निम्लोजी से कनेक्टेड मिल जाएगा पर कोश्चन कहां पर उठता है उपोजिट एरज इस ऑल्वेस रटेक्ट तो कोश्चन यह उठेगा सर जी या टू सिक सेवन नहीं था तो दो नहीं कैसे इसने वर्ल्ड कप जीत लिय सच्चन तो बगवान क्रिकेट का बगवान तो सच्चन था ना दोनी तो आज भी ना बन पाया विराट को लिए तो इतना बड़ा जैसे कि सबस्क्राइब कर दोनों मतलब मेरे बास है तो हम नहीं उनमें जमीन आस्मान का अंदर फिर बेरी बाद में तीन आशु तोष मिले मुझे तीन मेरे बोस मिले एक हटी हशी में एक स्पीमें और एक इस में था यूनिकौन में किनो आशु तोष था अब आगे मैं कुछ बोलना नहीं चाहता है इसलिए तो समझ जा लेकिन तीनों की डेड़ों पर तालग थी एक चार नंबर वाला था एक आठ नंबर वाला था तो चाहिए तीनों से नहीं बनेगी जरुद्यार की तो मुझे बाद में समझ में आए कि मेरे से नहीं बननी एक याद है एक फर्वरी 1977 ड्राइवर वन कंडुक्टर नाइन है शायद एक ही डिटा पर याद है इसलिए इसलिए बॉस गौरव हो बॉस का बॉस भी गौरव हो कोई बात उस सबकी डीटा बर तो अलग है नहीं यार यार और बॉस हमारी सुने ऐसा होगा हमें बॉस की सुने तीर कि सुने में जाखा लगी सुन लेकिन हमें किस की सुननी है की तुम्हें सुना लो जाहे है व्रमू सही तो अपने आपको मैनेज भी करना लाना जी खिना फीकं था जर्व कौन से क्रम से लिखना ये वर कुछना था 4-9-2-3-5-7-8-1-6 यही करम रहेगा मैंड़ और सर ने जो बता है ना सैंपल उसमें डबल डबल लिखा है ना जी मैंड़ जिसको डबल पैसे चाहिए मेरी तरह जिसको डबल पैसे चाहिए मेरी तरह वो डबल लिखेगा अगर आपको सिंगल लिखो आपको किदने पैसे चाहिए दुगने चाहिए और सिंगल चाहिए ट्रीपल ट्रीपल अलोफ यही सारी नमाइल गादो सर इनका ध्यान सर्फ एक ही बात मैं इटकेगा समका मैं इतनी दिर सर्थ आते हैं कल से बोल रहे अगर जोडे में एक्सिल्एंट होता है लिख लो एक लाइन और टॉप पर लिख लो हर नंबर जोड़े में पेर में एक्सेलेंट होता है बस यह लाइन जब होगा याद आती रहेगी आपको हां और एक पुछना मेरे हजबन में मेरे में और बेटी में भी 951 तीनों में आ रहे हैं से ग्रेड में अपने मकाम में रहते हो हां हमारी में और क्या चाहते हो अब वाइट हाउस थोड़ी मिल जाएगा अमेरिका में घर से तो मैं संतुष्टू बेटी का ही शादी होना टेंशन नहीं है शादी किस्से करानी है वह ज्यादा बात निर्भर करती है क्योंकि ऐसा नहीं है कि आज शादी करवाई परसों कोई दुख तकलीफ आई तो बच्चा आजे घर पे आजए ना वो नहीं चाहिए उसको तोड़ उसका निकाले कि सब्सक्राइब तो कुछ रेमेडी कर सकते करोना पॉजिटिव पढ़के नहीं है ना दिक्कत मेरी है न है मेरा बेटा और बहुत दोनों करोना पॉजिटिव हुए है कि अभी है इस समय हां सर आज ही रिपोट आए बेटा जादा हुआ है बहु को अभी हुए तब ठीक हो जाएगा वह बाबा राम दे की दवाई मंगाओ वही सबसे बेस्ट दवाई है उसके अंदर वह काड़ा प्राखे पिलाओ हर दुकाने ले रहे हां बस उससे ठीक हो जाएगा मैं उससे ठीक हो जाएगा त्री वन नाइन अपने उनके राइट हैंड पे रेड़ पैंसे ना यह देखो ऐसे यह रेड़ पैं लिया देखो मेरा भी हाथ खाली है कहीं भी उसके हाथ पे लिखवा दो थ्री वन नाइन लिखवा देखे मैंने थ्री वन नाइन ठीक है थैंक यू रेड़ पैंसे ताकि बिमारी चली जाएगे हाँ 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 जी मैं आज की जो आपने पड़ा है है उस से रिलेटिट कोई कोश्चन ने पूछा है तो मैं भी यह सोच रही हूं कि मैं भी आप से बैठी गंगा में हाथ दो लूँ की डुक्ती भी लगा लो आपके हाथ दो डुक्ती भी लगा लो पर अगर चीज को समझोगे तो अपने और क्लियर हो पाएगा सर मैंने अर बहुत ही बड़ी है बहुत ही बड़ी है सगी तो नहीं होगी सगी होगी सर देख लो एक साल गेंदरी जी जी तो सर मुझे कुछ बताईए मेरी बिटिया के बारे में सारा अपने पड़ा हुआ है मैंने वीडियो देखी है करके भी बहुत कुछ देखा है लेकिन मेरी बिटिया की डेटों बढ़ता है दो एक उन्नीस सो ठान में आपको लगता है कि दो चार आठ वालों को लाइफ में हड़ाज होते हैं हां जी जी मैं हां जी क्या कुश्च चाही लोगों की देखी भी य यही प्रॉब्लम है कि बहुत ज्यादा स्ट्रगल है घर में परिशानिया है सब कुछ आए कि हाल्बन वाइफ की नहीं बन रही है काम दंदों में भी रुकावट है लाइफ में वैसे भी मतलब आसान रास्ते नहीं है यह मैंने देखा है तो प्लीज आप उसके लिए सब्सक्राइब कर लिए तो आगे बोलो जज की प्रिप्रेशन करें जल्दी गॉवर्मेंट जॉब लग जाएगी तो आपने बोला कि जिनकी आगे फॉर थी फॉर थी एट आएगा तभी गॉवर्मेंट जॉब लगेगी उसके तो है ही नहीं सर कुछ भी तो मैंडम चार लाएंगे ना क्लास में चार छोड़ेंगे थोड़ी चार को लिखेंगे ना क्लास में पकड़ के लिए उसको आपके लिए वीडियो देख ली सब कुछ कर लीगा और क्या उसको इंप्लीमेंट करके देखा मैंने अभी तक सर पोशिच बहुत यह सीखने की यह मैं मान की है नहीं है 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 जी है तो माने दों घू हो कि और आपके उन्य बूंप पर उसी का नाम यह पापा का नाम यह मत अच्छा जज बन सकती है एक अच्छी IPS ऑफिचर बन सकती है उसको बोलो पढ़ाई करे नंबर नहीं है अगर वो नंबर आपको चाहिए जो नंबर है क्लास में आ जाओ और इस बारी अर्जुन बन के जाना बहुत वह बन गए एक लवे बन लिए अब अर्जुन बन जाओ और सर एक और चीज है मेरे हजबन का कोई भी बिजनेस नहीं चलता है कम से कम दस्यों बिजनेस चेंज कर चुके हैं वो उनकी डेट वर्थ है बीस ग्यारा उननीस सच्छेश्ट वह भी दो नंबर वाले हैं कैसे चलेगा अगर अपने आप चलना होता तो फिर इतनी बड़ दो चार जाट वालों को डूटने के लिए करता हूं और महनत बहुत करते हैं मैं उसमें मतलब हमें तो महनत ही कर रहे हैं आपको क्या लग रहा है कि नौव बात तो सारी वही है ना वेर दिर इस विल दिर इस वे क्लास में आओ मैडम सॉलूशन सब्सक्राइब क्लास में व जब आपको पता है दो चार आड़ में खत्रा है तर तीनों के कस्राशन ले जाओगे तो तीस पहत्तीस पचास जार में खर्च करो के पैंच-टालीस मिनेट गे ठीक है साड़े चौदा जार में घर्च करो तेईस दिन दो गंटे रोज संदीप सर्क साथ बैठो एक एक चीज को बारी की समझो मैं पर्सनली मिलना चाहती हूं उसके लिए मैं तो आप मुझे या तो एड्रेस दी दिए या कुछ मुस्से बात कर ले ना मंडे को 1230 को यूल दो गंटे मिलना चाहतो या तेईस दिन मिलना चाहतो रोज दो गंटे ने वो तो ही है लेकिन मैं अभी मेरी मदा इलनों जो है वो बैट पर उनको देखने वाला मेरे अलावा और कोई नहीं है तो उनको छोड़ नहीं सकती हूं इसी वज़े से मुझे सिर्फ एक अपॉइ तो एक विहार में रहते हैं तो सर आप अपना नंबर दे दीजिए या तो राहूल सर डबल सेवन फाइफ नाइन बोलो राहूल भाई त्री जिरो ट्रिपल त्री जिस आईडी साब ने जोईन किया है मुझे वो आईडी ही मेरा नंबर है ठीक है सर यह मैं आपको कॉल करू सब्सक्राइब ने जाएंगे जैश्री जी रेलेटेट टू क्वरी जैश्री जी रेलेटेट टू क्वरी जी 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 तो यह थर्टी एट का एट कैसे लिया एक समझ में एक मिन टूक को मैंडम आपको क्या बहुत लोगों को समझ में नहीं आया क्या डिटा बढ़ता शीला दिक्षिट जी की मालूम है आंको क्या यह ड्राइवर क्या यह कंडुक्टर निकाला आपने ड्राइवर फोर एक अंडुक्टर वन है यह तीन ठीक है जी अब बड़े ध्यान से देखो ग्रिट कैसे भरनी है थ्री है थ्री आ गया वन है वन आ गया फिर थ्री है थ्री आ गया वन है वन आ गया नाइन है नाइन आ गया थ्री है थ्री आ गया एट है एट आ गया फोर है फोर आ गया वन है वन आ गया अब बताओ क्या कोश्चन है आपका सारी नंबर लेने पड़ेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौवा कहा गया एक दो तीन यह उगया तीन नहरों ठाटी एट पूरना चाहिए जी मैं क्लियर अब जी रहुल जी करण जी जी जैगुर्जीदिया जैसे ट्राइवर कंडिक्टर जिए तो उसको फिल करते हैं क्या कुवा नम्बर भी उसको फिल करता अगर मिसिंग हो और वापको नम्बर में आ जा है हाँ बिल्कुल बिल्कुल जैसे शीला दिख्षित का यह साथ आ गया है यह साथ यहां तो आ रहा है अभी भी मैं इनके मिसिंग नंबर लिखूंगा यह देखो missing numbers one आ रहा है two missing है, three missing है three missing नहीं है four, four भी missing नहीं है five missing है, six missing है seven missing है और बस यह है जी एक, दो, तीन, चार seven बिलकुल missing है क्योंकि मैंने बताया था driver की power 100% है conductor की power 80% है kuwa की power 20% है इस box की क्लिमत 33.3% है kuwa number 20% आ रहा है इसलिए missing माला जाएगा तुझे एक complete माला जाएगा missing, missing, missing गोरा भाई, पूरा तब माने जाएगे जब 33% at least उसके इंदर हिस्सादारी हो किसी भी चीज़ को right, अगर वो 20 kuwa number is only power having the 20% kuwa number आपकी missing number को fulfill नहीं करता है kuwa number सिर्फ एक blessing number है, वो आपको एक अलग energy दे रहा है पर वो आपकी circle को 20% तक वो आपको grid में help कर रहा है is that true sir, ऐसा ही था, हाँ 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 अशी एड़ी है, जी सुनिता मेडम, चली सुनिता मेडम, इजादत लेंगे, जी सुनिता मेडम, मिला नरेंदर मोदी, जवाब मिला, नरेंदर मोदी आला, हाँ थी सब वो तो मिला, सब मैंने ये पूछना था, जैसे मेरे grid में नाइन और 1 है, अगर कुवा नमबर लेते हैं हम तो सेंटर में तो वो 951 कम्प्लीट हो जाता है, तो क्या हम यहां पर कुवा नमबर लेंगे, इल्कुल लेंगे मेरा, आपके बास वन यह से जो आपके वन बी है, नाइन भी है, और आपकुवा नमबर पांच है, यही कहना चारी है का? पांच या तो यह हुआ, 33% यह हुआ, 20% यह हुआ, टोटल कितना हुआ, 86% अगर इन तीनों को मिला के जो आपने qualities बताई है, कि वो बंदा satisfy है, तो वो सर मैं हूँ, बिलकुल हुआ आप मैडम, बिलकुल हुआ आप, 86% सट्श्काइड हो मैं, 86% यह नमबर आ गिया, तो आगिया मैडम, उसका अशिरवाद आ गिया, जो मिसिंग हो गिया, जो मिसिंग हो गिया, बेस्ट गिवर इनाइफ सर्ड वो बनता है, तो मैंने वही पूछना था, कि 5 को हम लेंगे यहाँ पर, बिलकुल लेंगे मैडम, 20% पावर के साथ आएगा, बिलकुल रहुल बाई, बिलकुल रहुल बाई, बिलकुल रहुल बाई, शॉरी फॉर लेट, जिन बच्चों से बात नहीं हो पाई, उनसे हम शमा मांगते हैं, जिन लोगों बच्चों क्लास जोइन करनी हो, मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं, डबल सन, 159, 3033, कल शाथ बचे के बाद मैं आफिस में हूँ, आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं, आप लोगों की रिकॉर्डिंग कल सुबह आपको मैं ग्रूप में दे दूँगा, स्टिल मैंने संदीप सुर का चैनल बेजा, बहुत सारी वीडियो से, आप लोगों की नॉलेज के लिए, राइट, और संदीप सुर ने जो आज सिखा है, की प्रैक्टिस, मालों ये तीन भी ढूंड़ोगे ने गरों में दोस्तों में, इसको करेंगे, आज आदा है, कल इसको करेंगे, प्रैक्टिस करोगे तो कल आच अच्छा सीखता होगे, इस प्रैक्टिस पर फिर कॉश्चन पूछने वाला हो आप से, आज आपने पूछें कल मैं पूछूँआ, राइट, क्लास की फीज़ से वन फोर फाइज सेवन तीन तरिक तक ही ओफर है नहीं तो उसके बाद आप भरोगे तो उननीच दिशान नौ सो निन यानुए रुपे हो जाएगी बिल्कुल बिल्कुल राइट चुल एक पस चले रादे राधे करते पिछलते रादे राधे राधे बुडियो जो मैंने संने 24 नमबर के बारे में आपने बताया और बॉमबे के बारे के बारे में भी आपने कॉन हिस्ट्र किया अपने किनाट पेसम है ड्राइविंग करते में लगा लगा रखा है तो मेरा कुश्चन यही एक रश्चर नमर को दुबारा अपने साथ रखना चाहिए बिल्कुल रखना चाहिए पर लिटल रॉजे कैन भी वेरी वेरी डेंजरस जी जी राहुल गांदी के पाइट डबल सिक्स है उसको क्या चाहिए मैं लोग आपके घर में दोनों मर्सेडीज खड़ी हैं आप कहरें संदीब भाई एक मर्सेडीज ओन ले क टोहुक मैं लेकिन जमीर रीज काण नहीं नहीं मैं पहले आर्यपोर्ट चाहिए रडुपर्ट होगा और लुकिस नंबर जबन के बारे में आप क्या किनां कुछ बताएंगे के कि वस्पताएंगे को कल बात करेंगे thank you thank you so much all the best all the best thank you so same idea same password टेक चुह स्थेब्लेस